हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं आशिता, आपकी फ्रेंड एंड मेंटोर, आप सबका स्वागत करती हूँ on this amazing platform of PhysicsWallah। कैसे हो बच्चे सब? सो, बच्चे, आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मुझे ये सब बता दीजिए कि मेरी वॉइस क्लियर है, वीडियो क्लियरली दिख रहा है सबको? हेलो बच्चों, hello ma'am, hello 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 बच्चों, गुड आफ्टरनून। तो बच्चे अगर वॉइस और वीडियो क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में थम्स अप लिख लीजिए सब। कमेंट बॉक्स में सब थम्स अप दे दीजिए कि मैम आपकी वॉइस बिल्कुल क्लियर है। हेलो बच्चों, hello Prateek rockstar, hi hi, Reshma Devi hi, Aditi Gupta hello, okay yes clear है, ओके थम्स अप दे दीजिए सब, okay very good, okay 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 ठीक है। तो बच्चे कैसे हैं आप सब लोग? आज हमारा फर्स्ट इंटरेक्शन हो रहा है, पहली बार हम लोग मिल रहे हैं, तो मुझे आप सबसे जानना है कि आप सब लोग कैसे हैं, आप सबकी पढ़ाई कैसी चल रही है। ठीक है, ओके, सबने थम्स अप दे दिया है, मतलब वॉइस एकदम क्लियर है, वीडियो क्वालिटी एकदम क्लियर है, ओके। तो बच्चे आप सब लोग है कैसे ये बताइए जल्दी जल्दी। ओ ओके, कल एग्जाम है, ठीक है, ये वाला चैप्टर तो आज हम एकदम क्रिस्टल क्लियर कर देंगे। Okay okay ma'am, my full name Prateek, okay, hello hello, okay ठीक है। आई होप आप सब बच्चे अच्छा कर रहे हैं, आप सब बच्चे एकदम सही है, ठीक है, खुश हैं। तो बच्चे आज जिस टॉपिक से हम स्टार्ट करने वाले हैं वो आपके SST का सबसे one of the most important topic है, जिस टॉपिक का नाम क्या है? The making of national movement. तो बच्चे आज हम जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो कौन सा है? The making of national movement. तो बच्चे स्टार्ट करने से पहले आज हम टॉपिक देखने कौन से वाले हैं, सब टॉपिक्स वो भी देख लेते हैं। हम देखेंगे इमरजेंस ऑफ नेशनलिज्म, कि इंडिया में नेशनलिज्म का इमरजेंस कैसे हुआ, ठीक है। फिर हम क्या देखेंगे बच्चा लोग, the growth of mass nationalism, धीरे धीरे कैसे मासेस इकट्ठे हुए, कैसे लोग इकट्ठे हुए और उनने फ्रीडम के लिए फाइट किया और इंडिया को फाइनली क्या दिलवा दिया, इंडिपेंडेंस दिलवा दिया। बच्चे जब हम मास नेशनलिज्म की बात करेंगे तो उसी में हम गांधी जी का एडवेंट भी देखेंगे और उनसे रिलेटेड अलग-अलग मूवमेंट्स भी देखेंगे, जैसे कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट, जैसे कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, फिर हम देखेंगे क्विट इंडिया मूवमेंट। तो बच्चे आज हम मेजरली इंडिया को इंडिपेंडेंस दिलाकर ही घर जाने वाले हैं। तो बच्चे अगर हम lecture start करने से पहले मैं आप सब बच्चों से जानना चाहूंगी, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, बिल्कुल बढ़िया बच्चे, मैं बिल्कुल बढ़िया। Alakh Pandey, okay, PhysicsWallah Foundation, Alakh Pandey, okay, hello ma'am, क्या हालचाल बच्चे? मैं बिल्कुल बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया, ओके। बच्चे अब आप ये पिक्चर देख सकते हैं अपने सामने। आप मुझे ये बताइए, आपने ये प्रीवियस चैप्टर्स में ये पिक्चर कहीं ना कहीं अपनी एनसीईआरटी की किताब में देखी होगी, तो आप मुझे बताइए बच्चे कि ये पिक्चर आपको क्या बता रहे हैं या आप इन पिक्चर से क्या समझ पा रहे हैं, फटाफट बताएंगे मुझे। फट-, मैम कितने आवर्स की क्लास होगी? बच्चा ये तो एक से दो घंटे की क्लास होगी अपनी, तो आज हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे and within the span of two hour हम इसको पूरी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। अच्छा अब बच्चे मुझे जल्दी जल्दी बताइए, आप इन पिक्चर से क्या समझ रहे हैं या ये पिक्चर आपको क्या डिपिक्ट कर रहे हैं? Just return from school, good afternoon, good afternoon, okay okay okay. जी बच्चे बताइए तो जल्दी जल्दी बताइए, ये पिक्चर आपको क्या डिपिक्ट कर रहे हैं? ओके, दीवानी राइट कर रहे हैं, वेरी गुड। प्राप्ति ने बोला है उमंग बैच के, ये दीवानी राइट डिपिक्ट कर रहे हैं, वेरी गुड। तो बच्चे जो ये फर्स्ट पिक्चर है ये हमें क्या दिखा रहा है? ये कौन है? ये है रॉबर्ट क्लाइव। ये कौन थे? ये थे गवर्नर जनरल। अब ये जो है ये बंगाल के राजा है, जो बंगाल के नवाब हैं उनसे क्या ले रहे हैं? बंगाल के दीवानी राइट्स ले रहे हैं। बच्चे इसका मतलब क्या है? जो पहले इंग्लिश सिर्फ ट्रेड करने आए थे, अब धीरे-धीरे उनको बंगाल के क्या मिल गए हैं? दीवानी राइट मिल गए हैं। दीवानी राइट का क्या मतलब है बच्चे? उन्हें कहीं ना कहीं रेवेन्यू जो बंगाल का है, यानी अब बंगाल में जितना भी पैसा आएगा वो किसके जेब में जाएगा? ब्रिटिश के जेब में जाएगा। तो बच्चे जो पहले ट्रेड करने के लिए आए थे अब वो धीरे-धीरे क्या बन गए हैं? वो धीरे-धीरे एक तरीके से हम कह सकते हैं राजा की जगह ले चुके हैं। फिर बच्चे सेकंड पिक्चर में हमें क्या दिख रहा है? सेकंड पिक्चर में दिख रहा है बच्चे कैसे कैसे उनने दीवानी राइट बंगाल के लेने के बाद एक तरीके से ट्राइब्स जो हैं उनका भी एक्सप्लॉइटेशन करना चालू कर दिया। यानी अब सिर्फ उनकी नजर बंगाल पे ही नहीं है, पूरे इंडिया में है। और इंडिया में जितने भी ट्राइबल ग्रुप्स एग्जिस्ट कर रहे हैं बच्चे, उनको कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। तो बच्चे अब हम ये पिक्चर्स देख क्यों रहे हैं? हम ये पिक्चर्स इसीलिए देख रहे हैं ताकि हम समझ पाए कि ग्रेजुअली कैसे ब्रिटिश ने धीरे-धीरे ट्रेडिंग कंपनी से इंडिया में पूरा राज करने वाला अपना बिछा दिया जंजाल। तो बच्चे इसीलिए हम ये पिक्चर्स को देख रहे हैं। अब क्या हुआ, धीरे-धीरे ट्राइबल का भी एक्सप्लॉइटेशन चलता रहा। ब्रिटिश जो है धीरे-धीरे अपना किंगडम एक्सप्लॉइटेशन का क्या मतलब है बच्चे? जब हम किसी पे एक तरीके से हम कहते हैं मारधाड़ करना या फिर उन्हें परेशान करना या फिर उनके राइट्स को छीन लेना, बच्चे उसको एक्सप्लॉइटेशन बोलते हैं, ठीक है। अब ये वाला बच्चे फोटो क्या दिखा रहा है? ये पिक्चर हमें 1857 के रिवोल्ट के बारे में दिखा रहा है। बच्चे ये कौन है? खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। तो बच्चे 1857 के रिवोल्ट हमें क्या बताता है कि इंडियंस धीरे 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 करके ब्रिटिश से इतने ज़्यादा परेशान हो गए कि ठीक है मैम मैं नवोदय विद्यालय से हूँ और वहाँ पर SST हिंदी में है। बच्चे यहाँ पे हमारा जो मीडियम रहेगा वो बायलिंगुअल ही रहेगा, मेनली एक्सप्लेनेशन पूरा हिंदी में रहेगा। Rani Lakshmibai, okay very good. तो अब हम इसी पे कंटिन्यू करते रहेंगे कि बच्चे 1857 का जब रिवोल्ट हुआ तो हुआ क्या कि 1857 के रिवोल्ट में लोगों ने अब ये बता दिया कि वो ओवरऑल ब्रिटिश से कितना ज़्यादा परेशान हो चुके थे एंड अब उनने एक बार फाइट बैक करने की कोशिश की। अब तक वो चुप थे, पर 1857 के रिवोल्ट में उनने पहली बार फाइट बैक करने की कोशिश की, पर वो फाइट बैक तो करने की कोशिश की पर ब्रिटिश ने उनको क्या कर दिया, उसमें भी दबा दिया। अच्छा, अब 1857 के रिवोल्ट होने के बाद धीरे-धीरे लोगों को क्या समझ में आने लगा बच्चा लोग, धीरे-धीरे उनको समझ में आना लगा कि इंडिया जो है वो कंट्री किसके लिए है आखिर। हम इंडिया में रह रहे हैं और इंडिया हमारी ही कंट्री नहीं है, इंडिया जो है उस पर तो ब्रिटिश रूल कर रहे हैं। तो बच्चे ये धीरे-धीरे इन सब डेवलपमेंट के बाद उनको क्या समझ में आने लगा कि इंडिया जो है वो किसके लिए है, इंडियंस के लिए है, ना कि ब्रिटिश के लिए। अब बच्चे इंडियन से क्या मतलब है? किसी भी कास्ट का, किसी भी क्रीड का, किसी भी जेंडर का, कोई भी लैंग्वेज बोलने वाला ह्यूमन बीइंग कौन है? इंडियन है। वो किसी भी बैकग्राउंड से आए, पर अगर वो इंडिया में रह रहा है तो वो कौन है बच्चा लोग? वो इंडियन है। अब इंडिया जो है वो किसके लिए है? इंडियंस के लिए है और किसी के लिए नहीं। अब बच्चा ये तो समझ में आ गया उनको कि इंडिया जो है वो इंडियंस के लिए है, पर उस पे कब्जा किसने कर रखा है? उस पे कब्जा किसने कर रखा है? ब्रिटिश ने। तो उन्हें ये भी चीज समझ में आई कि ब्रिटिश ने हमारे कंट्री के जितने भी रिसोर्सेज है, जितने भी रिसोर्सेज है उन्हें क्या कर रखा है? कैप्चर कर रखा है।
तो बच्चे ये जो अब ये भावना है कि इंडिया इंडियंस के लिए है, क्रीड मींस बच्चे कास्ट, क्रीड, कलर हम बोलते हैं ना अलग अलग जनजाति से, किसी की जाति अलग है, किसी का कलर अलग है, किसी की बात करने की बोली अलग है, किसी की भाषा अलग है, ठीक है। फ्लो चार्ट का भी बच्चे इस्तेमाल करेंगे, सारी चीजों का हम एक साथ यूज करेंगे, ठीक है। ओके ओके, ठीक है, ठीक है। तो बच्चे जितने भी अलग-अलग बैकग्राउंड से लोग आ रहे हैं, अलग-अलग क्रीड के लोग आ रहे हैं, अलग-अलग जेंडर के लोग आ रहे हैं, उन सब के लिए क्या है, उन सभी के लिए इंडिया है। अब बच्चे जब ये फीलिंग आई कि इंडिया जो है वो इंडियंस के लिए है, उसके बाद उन्हें ये भी समझ में आ गया कि जो ब्रिटिश है वो हमारे साथ क्या कर रहे हैं, ब्रिटिश हमारे साथ एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं। अब बच्चे अगर ब्रिटिश एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं तो उससे फाइट बैक करना पड़ेगा, उनसे लड़ना पड़ेगा, हम बैठे तो रह नहीं सकते हाथ पे हाथ बिठा के। तो बच्चे जितने भी जो पढ़े लिखे लोग थे, जो थोड़ा पढ़ लिख लिए थे, उनने अब क्या डिसाइड किया, उनने अब ये डिसाइड किया कि अब हम क्या बनाएँगे, हम पॉलिटिकल एसोसिएशन बनाएँगे। अब आप सोच रहे होंगे पॉलिटिकल एसोसिएशन का क्या मतलब है। बच्चे पॉलिटिकल एसोसिएशन का ये मतलब है जब लोग इकट्ठा हो और साथ में किसकी क्या चीज करे, डिस्कशन करे, कुछ चीज डिमांड करे, लोगों में अवेयरनेस जनरेट करे। अवेयरनेस जनरेट करने से मतलब है बच्चा लोग जब लोगों में मैसेज पहुंचाए कि हमारे साथ जो हो रहा है वो क्या हो रहा है, गलत हो रहा है। तो बच्चे कुछ लोगों ने जो पढ़ लिख लिए थे उनने डिसाइड किया कि हमें क्या बनानी चाहिए, हमें पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनानी चाहिए। तो बच्चे ये ही मूव के साथ वो आगे बढ़े और उनने क्या बनाई, कुछ पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनाई। तो जिसमें सबसे पहली पॉलिटिकल एसोसिएशन जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो कौन सी है, पूना सार्वजनिक सभा। बच्चे यहाँ पे सार्वजनिक का मतलब क्या है, फॉर ऑल पीपल, मतलब ये जो सभा है ये सबके लिए है। यहाँ पर किसी भी जाति का, कोई भी भाषा बोलने वाला, किसी भी जेंडर का इंसान आके जुड़ सकता है, डिस्कशन में पार्ट ले सकता है और ये समझ सकता है कि ब्रिटिश हमारे साथ कितना गलत कर रहे हैं। बच्चे ऐसे ही फिर दूसरी एसोसिएशन है वो कौन सी है, द इंडियन एसोसिएशन। फिर है हमारे पास मद्रास महाजन सभा, फिर है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, और बच्चे सबसे लास्ट में जो आई है वो है इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब बच्चे हम ये क्यों पढ़ रहे हैं एसोसिएशंस के नाम, हम ये एसोसिएशंस के नाम इसीलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, name some early पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस। तो बच्चे अगर आपसे ये क्वेश्चन आ जाए, शॉर्ट क्वेश्चन या वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में कि बच्चों किसी का नाम लिखो, किसी पॉलिटिकल एसोसिएशंस का नाम लिखो जो इनिशियली बनी थी, तो बच्चे आपको किस किस का नाम लिखना है? Poona Sarvajanik Sabha, then the Indian Association, then the Madras Mahajan Sabha, फिर लिखना है बच्चे द बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, और लास्ट में आपको बताना है इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब बच्चे ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि ये सब नाम है अलग-अलग। अब बच्चे इनका रोल क्या था या इनका गोल क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था? कोई चीज बनती है, हम पढ़ाई कर रहे हैं, हम पढ़ाई क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें एग्जाम में अच्छे नंबर लाने हैं, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा गोल है। तो वैसे ही ये पॉलिटिकल एसोसिएशन बनी है, इनका भी कोई गोल होगा, इनका भी कोई ऑब्जेक्टिव होगा। तो बच्चे इनका सबसे पहला ऑब्जेक्टिव जो था वो क्या था कि people and Indians should be sovereign. अब बच्चे सोवरेन का क्या मतलब है? सोवरेन का मतलब है जब आप कोई भी डिसीजन इंडिपेंडेंटली ले पाओ, जब आप कोई भी, बच्चे सार्वजनिक का मतलब है all over the India, out of the country नहीं, इंडिया के जितने भी लोग हैं उनके लिए, ठीक है, क्योंकि ये एसोसिएशन इंडिया में बनी है तो ये ऑल ओवर इंडिया के लिए है। ओके क्लियर, ठीक है, ठीक है। अब बच्चे यहाँ पे अगर हम बोले सबसे पहला गोल क्या था कि लोग कैसे होने चाहिए, लोग होने चाहिए सोवरेन। अब इसका क्या मतलब है बच्चे कि लोग जो है उनके पास पूरा अधिकार होना चाहिए इंडियंस के पास कि वो इंडिपेंडेंटली एक्ट कर पाए बिना ब्रिटिश के इंटरफेरेंस के। तो बच्चे सोवरेन का क्या मतलब है? Indians should be able to act independently, ठीक है, बिना किसी इंटरफेरेंस के, बिना ब्रिटिश के नाक घुसाए या बिना ब्रिटिश के परेशान करे इंडियंस जब एक्ट कर पाए कैसे इंडिपेंडेंटली, ये ही गोल था क्या इनका पॉलिटिकल एसोसिएशंस का कि भैया इंडिया को क्या होना चाहिए, सोवरेन होना चाहिए। बच्चे आप जब भी आंसर लिखो आपको ये टर्म यूज करना है कि जब भी आप अर्ली पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन का मोटिव बताओ तो आपको टर्म यूज करना है क्या, सोवरेन, ठीक है। तो बच्चे अब हमने गोल की भी बात कर ली इनकी, अर्ली पॉलिटिकल एसोसिएशंस की भी बात कर ली। अब बच्चे ये कर रहे थे डिस्कशन, ये बातचीत भी कर रहे थे, ये लोग इकट्ठा होके डिस्कशंस भी कर रहे थे, पर फिर ब्रिटिश जो थे वो तो बदमाश थे, उनने डिसाइड कर रखा था कि हमें इंडियंस को परेशान करते रहना है, हमें उनको बर्बाद करते रहना है। उनने बच्चे फिर तीन चीज ऐसी पास की तीन एक्ट उनने ऐसे पास किए जिससे लोगों का गुस्सा बहुत ज्यादा बढ़ गया। लोग जो अभी सिर्फ डिस्कशन कर रहे थे, अब उनका क्या हो गया, बहुत ज्यादा गुस्सा बढ़ गया, वो बहुत ज्यादा इन्फ्यूरिएट हो गए। इन्फ्यूरिएट होने का मतलब है बच्चे उन्हें बहुत तेज गुस्सा आया, बहुत एंग्री हो गए वो। इसके पीछे जस्ट लाइक दिस जिफ आप देख सकते हैं, वैसे ही इंडियंस का भी गुस्सा था। अब बच्चे इंडियंस के गुस्से आने के पीछे तीन रीजन थे। ब्रिटिश के ऐसे तीन एक्ट पास किए गए थे जिससे ब्रिटिश के इन एक्ट्स की वजह से इंडियंस को काफी गुस्सा आया। तो बच्चे उनमें सबसे पहला एक्ट कौन सा था? द आर्म्स एक्ट। अब बच्चे आर्म्स एक्ट में क्या किया ब्रिटिश ने, इंडियंस को ये बोल दिया कि आप किसी भी तरीके के हथियार अपने पास नहीं रख सकते। अब इससे क्या होगा, कभी भी इन फ्यूचर अगर ब्रिटिश इंडिया पे अटैक करेगा तो इंडियंस के पास तो हथियार ही नहीं है, यानी वो तो बिना किसी लड़ाई करे ही हार जाएँगे, बिना किसी लड़ाई करे ही वो तो डिफीट हो जाएँगे। तो बच्चे इंडियंस को काफी गुस्सा आया कि आपने हमारे साथ ऐसा क्यों किया, आपने ये आर्म्स एक्ट पास क्यों कराया। तो सबसे पहला कौन सा था? आर्म्स एक्ट, जो कि किस कहाँ, कब पास हुआ है? 1878 में। आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि आर्म्स एक्ट में क्या प्रोविजन था, और आपसे बच्चा लोग ये भी पूछ सकते हैं कि आर्म्स एक्ट पास कब हुआ। तो कब हुआ? 1878 में हुआ। इसका प्रोविजन क्या था? Disallowing Indians from possessing arms, यानी इंडियंस अब किसी भी तरीके के हथियार नहीं रख सकते। अब बच्चे दूसरा एक्ट कौन सा था जिसने इंडिया को इस, इंडियंस को इस तरीके से गुस्सा दिला दिया? तो बच्चे दूसरा था वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट। अब बच्चे वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट का क्या मतलब है? जी बच्चे आपको नोट्स मिल जाएँगे, आपको आपके पीडब्ल्यू की ऐप है उस पर जब ये लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा आपको नोट्स मिल जाएँगे। ठीक है ma'am, can we tell सार्वजनिक एज पब्लिक? बिल्कुल बच्चे आप सार्वजनिक एज पब्लिक बोल सकते हो, यानी वो सबके लिए है अभिनव, सो आप बिल्कुल पब्लिक बोल सकते हो। ठीक है, पजेसिंग मींस, बच्चे पजेसिंग मींस यानी आप किसी को अक्वायर कर रहे हो या आप किसी को अपने पास रख रहे हो, आम हथियार को आप अपने पास रख रहे हो, तो वो हथियार अपने पास आप नहीं रख सकते थे आर्म्स एक्ट के द्वारा। पजेस करना यानी रखना, समझ गए? ठीक है, ठीक है, ठीक है। सार्वजनिक का मतलब बिल्कुल बच्चे अभिनव आप बिल, बिल्कुल बोल सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक है। व्हेन फॉर्म्ड समाज, बेटा क्या समझ में नहीं आया? जो समझ में नहीं आया क्वेश्चन पूछिए। क्रीड का मतलब बच्चे जैसे कास्ट है, अलग-अलग कम्युनिटी से लोग आ रहे हैं, कुछ ट्राइबल्स हैं, कुछ क्या है बच्चे, कुछ शेड्यूल कास्ट है, कुछ दलित हैं, कुछ जनरल पब्लिक है, तो बच्चे ये अलग-अलग बैकग्राउंड से लोग आ रहे हैं, उसको हम बोलेंगे बच्चा क्रीड।
ठीक है, Practice Sheet बच्चे आपको मिल जाएगी, ठीक है। अगर बच्चे डाउट है, आप डाउट मत लिखिए, आप डायरेक्टली ये पूछिए कि आपको डाउट हो क्या रहा है, आपको डाउट समझ में क्या नहीं आ रहा है। आर्म्स का मतलब बच्चे हथियार, ठीक है, आर्म्स का क्या मतलब है? हथियार। और बच्चे आपको जो चीज समझ में नहीं आ रही है, आप डाउट लिख के आगे वो सीधा क्वेश्चन पूछ लीजिए। डिससेटिस्फैक्शन का मतलब क्या होता है बच्चे? डिससेटिस्फैक्शन का मतलब ये होता है जब आप ना खुश हो किसी चीज से, आप उससे बिल्कुल भी खुश नहीं हो, आप बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हो किसी चीज से, ठीक है। आप पढ़ रहे हो, आपके नंबर नहीं आ रहे, मतलब आप अपनी पढ़ाई से डिससेटिस्फाइड हो, आप खुश नहीं हो, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके। अब हम कंटिन्यू करेंगे। सेकेंड एक्ट जो पास हुआ था जिसने इंडिया को, इंडियंस को गुस्सा दिलाया, वो कौन सा था बच्चे? वर्नैक्युलर प्रेस एक्ट। अब इसका क्या मतलब है बच्चे? पुराने टाइम में सोशल मीडिया तो होता नहीं था कि आपने, आपको जो आपका व्यू बताना है आपने ट्वीट कर दिया। अगर लोगों को कोई इंफॉर्मेशन पब्लिक को देनी है तो वो किससे देते थे? न्यूज़पेपर के थ्रू या फिर अखबारों के थ्रू। लोग अलग-अलग भाषाओं में उसको पढ़ते थे और समझते थे कि हमारे जो फाइटर्स है वो हमें बोलना क्या चाह रहे हैं या हमारे जो लीडर्स है वो हमें बताना क्या चाह रहे हैं। पर बच्चे हुआ क्या, ब्रिटिश ने इस पे भी रोक लगाने की कोशिश की। कैसे रोक लगाने की कोशिश की? ब्रिटिश ने ये बोल दिया कि जितनी भी प्रिंटिंग प्रेस है अगर उनमें कुछ ऐसी चीज पब्लिश हुई जो कि गवर्नमेंट यानी ब्रिटिश को लगता है खराब है, तो वो क्या करेगी, उस प्रिंटिंग प्रेस पे ताला लगा देगी। यानी जो लीडर्स, जो एजुकेटेड इंडियंस थे, जो कि चाह रहे थे कि हम नॉर्मल जनता जो है उसमें अवेयरनेस फैलाए, उनको ये चीज़ समझाए कि ब्रिटिश हमारे साथ कितना गलत कर रहे हैं, अब वो नहीं कर पाएँगे क्योंकि वो न्यूज़पेपर में कुछ लिखेंगे और ब्रिटिश क्या करेंगे, उनकी प्रिंटिंग प्रेस पे ताला लगा देंगे, उनके न्यूज़पेपर को बंद करा देंगे। तो जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनको बहुत गुस्सा आया, ठीक है। उनको क्या बात पे गुस्सा आया? उनको इस बात पे गुस्सा आया कि आप हमारे फ्रीडम को रोक रहे हैं, हमारे पास पूरा राइट है, हमारे पास पूरा फ्रीडम है कि हम लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन देना चाहे हम दे सकते हैं, पर क्योंकि आपने ये वर्नैक्युलर प्रेस एक्ट पास कर दिया है, इसकी वजह से अब हम शायद इंफॉर्मेशन नहीं दे पाएँगे। तो बच्चे इसीलिए पॉलिटिशियंस थे, उनको काफी गुस्सा आया। तीसरा एक्ट बच्चे क्या पास हुआ? ठीक है, तीसरा एक्ट बच्चे क्या पास हुआ? तीसरा एक्ट बच्चे ये पास हुआ जिसका नाम था इल्बर्ट बिल। अब बच्चे इल्बर्ट बिल का क्या मतलब है? पहले क्या होता था, पहले ये समझेंगे कि इल्बर्ट बिल आने से पहले होता क्या था। बच्चे कोई भी केस है, ठीक है, अगर आपको किसी भी तरीके का केस लड़ना है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने कोई क्राइम किया है और आप कौन हो? आप हो ब्रिटिश, ठीक है? आपने कोई क्राइम कमिट किया है और आप हो ब्रिटिश, तो आपका जो जज होगा बच्चे वो कौन होगा? वो भी ब्रिटिश होगा। अब ये जो चीज है, मतलब कोई अगर इंडियन आपका केस लड़ना चाहे तो वो केस नहीं लड़ सकता। तो बच्चे उसमें ब्रिटेन में एक कोई भला आदमी था, उसने क्या कोशिश की, उसने इल्बर्ट बिल इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की, जिसमें क्या प्रोविजन था कि अब for the trial of British और यूरोपियन पर्सन बाय इंडियंस। कहने का मतलब ये है अगर कोई ब्रिटिश क्राइम करेगा तो अब इंडिया उसको, इंडियन उसको ट्राई कर सकता है, यानी इंडियन उसका केस लड़ सकता है, इंडियन जज उसको सजा सुना सकता है। पर बच्चे ये क्या हुआ, किसी भले आदमी ने कोशिश तो करवाई पास कराने की, पर जो ब्रिटेन में सरकार बैठी थी वो बड़ी बदमाश थी, उसने बोला ये इल्बर्ट बिल तो हम पास नहीं होने देंगे, ठीक है, ये इल्बर्ट बिल तो हम पास नहीं होने देंगे। और फाइनली फिर क्या हुआ, ये इल्बर्ट बिल पास नहीं हो पाया। यानी यहाँ पे हम जो बात कर रहे हैं, कर रहे हैं ब्रिटिश जज और जो इंडियन जज है उनमें इक्वालिटी लाने की जो बात पहले हो रही थी वो भी मना कर दी गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, इंडियंस को वापस बहुत गुस्सा आया। तो बच्चे तीन चीजें हमें क्या, वर्नैक्युलर का बच्चे मतलब है लोकल लैंग्वेज, जैसे हम मारवाड़ी बोलते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, वर्नैक्युलर लैंग्वेज है। आप बंगाली बोल रहे हो वो क्या है बच्चे, लोकल लैंग्वेज है। आप जिस भी एरिया में रह रहे हो वहां पे कोई ना कोई लोकल लैंग्वेज होती है, उसे हम क्या बोलते हैं, वर्नैक्युलर लैंग्वेज, ठीक है। तो बच्चे इल्बर्ट बिल इसीलिए जब इसको एक तरीके से खारिज कर दिया गया, इसे हटा दिया गया, तो इंडियंस को काफी गुस्सा आया कि ये क्या तरीका है कि ब्रिटिश अगर क्राइम करने वाला ब्रिटिश है तो उसका केस लड़ने वाला भी ब्रिटिश ही होगा, भाई इंडियन क्यों नहीं लड़ सकते, ये आप हमारे साथ बहुत गलत कर रहे हो। तो बच्चे इसीलिए इल्बर्ट बिल जो है उसने भी एक तरीके से गुस्सा दिलाने का काम किया। अब ये पास कब हुआ था, 1883 में। तो बच्चे ये तीन एक्ट है, आपसे ऐसे पूछ सकते हैं कि 1880s और 1870s में ऐसी क्या चीज हुई जिसकी वजह से इंडियंस को गुस्सा आया या उनका डिससेटिस्फैक्शन बढ़ा। तो कौन-कौन सी तीन चीज है, कौन-कौन सी तीन चीज है, arms act, vernacular press act और इल्बर्ट बिल। याद रहेगा सबको, याद रहेगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे बच्चा। अब गुस्सा आया है तो इंडियंस भी हाथ पे हाथ देके तो बैठेंगे नहीं, वो भी एक्ट करेंगे, वो भी कुछ ना कुछ करेंगे। इल्बर्ट बिल में इंडियन जज ब्रिटिश के खिलाफ केस लड़ सकते थे, बट उसको लोग नहीं हुआ। नहीं बच्चे, ब्रिटिश ये बिल में ऐसी बात की थी कि इंडियन लोग केस लड़ सकते हैं, पर ये बिल कभी पास ही नहीं होने दिया। तो वापस क्या बात हो गई, ब्रिटिश का केस ब्रिटिश ही लड़ेगा, इंडियन का केस इंडियन ही लड़ेगा। तो बच्चे इसीलिए डिस्क्रिमिनेशन बना रहा, ये बिल पास नहीं हो पाया, इसीलिए गुस्सा आया लोगों को, ठीक है, याद रखना इसको। डाउट इल्बर्ट बिल, अच्छा इल्बर्ट बिल समझ में नहीं आया बच्चे। इल्बर्ट बिल में क्या था, पहले इंडियंस जो है उनको ब्रिटिश का केस लड़ना बिल्कुल भी अलाउड नहीं था। मतलब आप ऐसा समझो, अगर कोई फॉरेन का क्रिमिनल है, कोई बाहर का क्रिमिनल है, उसका केस कौन लड़ेगा? जो फॉरेन का लॉयर है वही लड़ेगा, जो ब्रिटिश लॉयर है वही लड़ेगा, इंडियंस नहीं लड़ सकते। पर इल्बर्ट, इल्बर्ट बिल जब आया, एक कोई भला इंसान था, उसने इल्बर्ट बिल लाने की कोशिश की, उसने इक्वालिटी लाने की कोशिश की कि इंडियंस है वो भी ब्रिटिश के लोगों का केस लड़ पाए। पर बच्चे वहां पे जो ब्रिटेन में सरकार बैठी थी उसने क्या किया, इस बिल को पास नहीं होने दिया। अब इस बिल को पास नहीं होने दिया तो इक्वालिटी जो मांग कर रहे थे ये बिल, वो नहीं आ पाई। तो बच्चे इसीलिए कह रहे हैं Ilbert bill provided for trial of British और European person by Indian and sought equality between British and Indian जजेस। मतलब इल्बर्ट बिल का मोटिव तो बहुत अच्छा था, पर यह बिल क्योंकि पास नहीं हो पाया इसीलिए इंडियंस को क्या आ गया, गुस्सा आ गया। अब समझ आया? ठीक है, ठीक है, यस बच्चे, ब्रिटेन ने पास नहीं होने दिया। प्रतीक रॉकस्टार बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप, ब्रिटेन ने पास नहीं होने दिया। ठीक है, वर्नाक्युलर एक्ट में दिक्कत है। ठीक है बच्चे, वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट में क्या था, पहले जितनी भी आपको बातचीत करनी होती थी, आप ऐसे समझिए जितने भी हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे वो तो पढ़े लिखे थे, पर नॉर्मल जनता तो पढ़ी लिखी नहीं थी। अब अगर उनको नॉर्मल जनता को कोई मैसेज देना है कि ब्रिटिश हमारे साथ कितना गलत कर रहे हैं, आप सब देखिए, वो किसके थ्रू देते थे? न्यूज़पेपर के थ्रू देते थे। पर बच्चे जब ये वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट पास हुआ तो ब्रिटिश ने जो ये रूल था, ये जो लोग अलाउड थे पहले न्यूज़पेपर में कुछ भी छापने के या कुछ भी अवेयरनेस फैलाने के लिए, ब्रिटिश ने उनसे वो राइट भी छीन लिया। ब्रिटिश ने ये बोल दिया कि अगर आपने न्यूज़पेपर में कुछ ऐसी चीज़ छापी है जो हमारे अगेंस्ट है, जो ब्रिटिश के अगेंस्ट है, हम आपके न्यूज़पेपर पे क्या कर देंगे, ताला लगा देंगे, हम आपके न्यूज़पेपर को क्या कर देंगे, बंद करवा देंगे। तो बच्चे यही कह रहा है, vernacular press act allowed the government to confiscate, confiscate का मतलब है बच्चे बंद कराना, सीज कर देना, the assets of newspaper including their printing press if newspaper published anything that was found objectionable. अगर यानी ब्रिटिश सरकार को लगा कि कुछ भी आपने गलत छापा है ब्रिटिश के अगेंस्ट, तो आपके न्यूज़पेपर पे क्या लगा दिया जाएगा, ताला लगा दिया जाएगा। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, सोवरेन का मतलब बच्चे वो है कि जब आप इंडिपेंडेंटली एक्ट कर पाओ बिना किसी की इंटरफेरेंस के। ठीक है, अब हम आगे बढ़ेंगे बच्चे। तो ये जब तीन चीजें पास हो गई, अब ये क्योंकि गुस्सा बढ़ गया उनका, इंडियंस को बहुत गुस्सा आया, इंडियंस ने फाइनली क्या डिसाइड किया कि अब हम एक बड़े प्लेटफॉर्म पे आएंगे और हम क्या बनाएंगे, अब हम इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाएंगे। ठीक है, अब हम इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाएंगे और सब लोग इकट्ठा होके साथ में फाइट करेंगे। तो बच्चे इसी तरीके से इसी बैकग्राउंड में इंडियन नेशनल कांग्रेस बनता है कब, 1885 में। इसका सबसे पहला पॉइंट क्या है बच्चे, 72 डेलीगेट्स। बच्चे डेलीगेट्स में यहाँ पे आप समझिए लोग, बच्चे अब ये आए कहाँ? ये आए हैं बॉम्बे में। मुंबई, उसका पुराना नाम क्या है? बॉम्बे। तो बच्चे 72 delegates came together in Bombay और उनने क्या फॉर्म किया? उनने फॉर्म किया इंडियन नेशनल कांग्रेस। अब बच्चे हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट लीडर्स है वो कौन-कौन है? कुछ इंपॉर्टेंट लीडर्स है, उनके नाम हम याद रखेंगे। वो कौन-कौन है? फोटो में कौन दिख रहे हैं? कौन बताएगा फोटो में किनका, किनके बारे में बताया जा रहा है? फोटो में किनके बारे में बताया जा रहा है? Total 72 delegates. Very good, very good Rajmohan, very good. ठीक है, इंपॉर्टेंट लीडर्स में बच्चे सबसे पहले थे दादा भाई नारोजी। ये फोटो किन की है? दादा भाई नारोजी की। मैम डेलीगेट्स मींस बच्चे, डेलीगेट का मतलब लोग, पीपल। ठीक है, अलग-अलग बैकग्राउंड के लॉयर, एडवोकेट, इंजीनियर्स अलग-अलग आए साथ में और उनने क्या बनाई? इंडियन नेशनल कांग्रेस बनाई। तो बच्चे सबसे पहले लीडर थे दादा भाई नारोजी। फिर हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है फिरोज शाह मेहता। फिर बच्चे फिरोज शाह मेहता के बाद हमारे लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है डब्ल्यू सी बनर्जी। फिर बच्चे इनके बाद कौन थे? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। फिर बच्चे थे आरसी दत्त। और सबसे लास्ट में है वो कौन है? सुब्रमण्य अय्यर। अब बच्चे आप सोच रहे होंगे ये सब हम नाम क्यों लिख रहे हैं? Surendranath Banerjee was important. Yes, very good. Badruddin Tyabji also very good. We'll also add Badruddin. ऐसे ही बच्चे आंसर देते रहे, ऐसे ही इस क्लास को हम इंटरैक्टिव रखेंगे। Very good Surendranath Banerjee, very good. तो बच्चे ये सारे लीडर्स हैं, हम ये क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं कि अर्ली कांग्रेस के इंपॉर्टेंट लीडर्स के नाम लिखिए, तो आपको ये 5 से 6 नाम याद रहने चाहिए एंड आपको ये लिखने हैं। इनमें से कौन है? दादा भाई नारोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयब जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, Surendranath Banerjee, R C Dutt and Subramaniam Iyer. इनमें से आप जितने भी चार या पांच नाम याद रख पाए उनको आप रख सकते हैं। बच्चे full form of RC is Romesh Chandra Dutt, ठीक है, Romesh Chandra Dutt. Clear? Okay okay. अब बच्चे दादा भाई नौरोजी जो हैं, इनकी एक किताब है, वो हमारे को नाम याद रखना है क्योंकि आपसे वो शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। दादा भाई नौरोजी थे कौन? तो बच्चे ये लंदन में सेटल्ड बिजनेसमैन थे, पर जब इन्हें पता चला कि इंडिया में ब्रिटिश जो है वो इतना ज़्यादा बुरा कर रहे हैं, तो इनने अपनी लाइफ डेडिकेटेडली स्टार्ट कर दी किनको? इंडियंस के लिए और इंडिया के वेलफेयर के लिए। तो बच्चे जो इनने किताब लिखी थी उसका नाम है पॉवर्टी एंड अनब्रिटिश रूल। तो बच्चे जो इनकी सबसे इंपॉर्टेंट किताब है, जो कि कई बार आपसे पूछ सकते हैं कि पॉवर्टी एंड अनब्रिटिश रूल किताब किसने लिखी है, या फिर दादा भाई नौरोजी की एक सबसे इंपॉर्टेंट किताब के बारे में बताइए, तो आपको ये लिखना है पॉवर्टी एंड अनब्रिटिश रूल। ठीक है, समझ में आया यहां तक? अब बच्चे ये जो डेलीगेट्स आए, अब इनका जो तरीका था वो कैसा था काम करने का? लाल बाल पाल ऑल्सो मैम, बच्चे वो भी हम डिस्कस करेंगे जब हम एक्सट्रीम लीडर्स के बारे में पढ़ेंगे या रेडिकल लीडर्स के बारे में पढ़ेंगे उनके बारे में। यस बच्चे, यस बच्चे, ही वॉज इंडियन, वो इंडियन ही थे, पर वो सेटल्ड कहाँ पे थे? लंदन में थे। वो पारसी थे, इंडियन थे, पर सेटल्ड कहाँ पे थे? काम करने कहाँ गए थे? लंदन गए थे। कई बार हमारे रिलेटिव्स भी होते हैं, इंडियन होते हैं, पर कहीं बाहर जाते हैं काम करने। यस बच्चे, बाल बाल लाल बाल पाल भी हैं, वो कौन है? एक्सट्रीम लीडर है। Yes, Gopal Krishna Gokhale is also an important moderate leader, आप उनका भी नाम लिख सकते हैं। ठीक है, यस बच्चे, हम आगे उसी पे जा रहे हैं। ठीक है, अब बच्चे हमने देख लिया इंडियन नेशनल कांग्रेस बन गई। इंडियन नेशनल कांग्रेस तो बन गई, पर उसमें दो फैक्शंस थे। कौन कौन बच्चे? एक थे मॉडरेट्स, दूसरे थे एक्सट्रीम्स या फिर रेडिकल्स। अब मॉडरेट का क्या मतलब है? मॉडरेट का मतलब आईएनसी इज बच्चे इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है, Indian National Congress. Ilbert bill बच्चे, Piyush Kumar Ilbert bill pass कराने की कोशिश की थी ब्रिटेन पार्लियामेंट में, पर वो पास नहीं हो पाया। इल्बर्ट बिल लेके कौन आया था बच्चे? तो गवर्नर जनरल था एक रिपन नाम का, वो लेकर आया था। ठीक है, ठीक है, ओके।
Full form of W C Banerjee, Akshit, okay, Womesh Chandra Banerjee was the full form, is the full form of W C Banerjee, ठीक है। अब बच्चे दो लीडर्स थे, एक थे मॉडरेट, दूसरे थे रेडिकल। अब मॉडरेट नाम से ही पता चल रहा है, मॉडरेट का मतलब ये हो गया एक तरीके से जो कि जिनका काम करने का तरीका कैसा है, थोड़ा सा ठंडा है, थोड़ा सा आराम से है। और रेडिकल का क्या मतलब हो गया बच्चे, जो जल्दी काम करवाना चाहते हैं, जो फास्ट या एक्सट्रीम मूवमेंट पे जाके काम करवाना चाह रहे हैं। मॉडरेट का क्या मतलब है, जो डिस्कस करेंगे, अवेयरनेस फैलाएँगे, पब्लिक ओपिनियन जनरेट करेंगे और धीरे-धीरे इंडिपेंडेंस की बात करेंगे। वही एक्सट्रीमिस्ट या रेडिकल कौन होंगे बच्चे, जो चाहेंगे कि इंडियंस जो है वो जल्दी एक्टिव हो और जल्दी इंडिपेंडेंस की बात करे, ठीक है, वो ये डिबेट और डिस्कशन में बिलीव नहीं करेंगे। पर अगर हम सबसे पहले बच्चे बात करें, ma'am why was INC so famous, Aditya Ranjan. बच्चे आईएनसी इसलिए फेमस था क्योंकि ऑल इंडिया लेवल पे पहली बार हो रहा था कि अलग-अलग ल-, जगहों से लोग इकट्ठा होकर कोई एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बना रहे थे। अभी तक हमने जो इनिशियल पढ़ी थी पूना सार्वजनिक सभा या मद्रास महाजन सभा, बच्चे वो कुछ-कुछ एरियाज में थी, ठीक है, कुछ मद्रास में थी, कुछ बॉम्बे में थी, पर एक इंडियन नेशनल कांग्रेस पहली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो ऑल इंडिया लेवल पे थी, इसीलिए ये इतनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब बच्चे हु वर मॉडरेट्स, अब बच्चे ये आपका क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछा भी जा सकता है कि मॉडरेट्स थे कौन और इनने कैसे स्ट्रगल जो है प्र-, प्रपोज किया अगेंस्ट ब्रिटिश, यानी इनका तरीका कैसा था काम करने का। तो बच्चे अगर सबसे पहले हम बात करें मॉडरेट्स थे कौन, तो कांग्रेस जब स्टार्ट हुई या जब बनी तो 20 सालों तक जो भी काम कर रहे थे वो मेनली कौन थे, वो थे मॉडरेट्स। तो Congress in first 20 years was moderate in its objective, यानी उनका जो काम करने का तरीका था वो कैसे था, ठीक है। Dadabhai Naoroji was part of Kriti Srivastava, yes very good. Dadabhai Naoroji जो थे वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के बिल्कुल मेंबर थे, बिल्कुल पार्ट थे, ठीक है। अब मॉडरेट का मतलब क्या हुआ बच्चे, मॉडरेट का मतलब वो जो कैसे काम कर रहे हैं, आराम से काम कर रहे हैं, धीरे-धीरे काम करने में बिलीव कर रहे हैं, जो कोई मूवमेंट नहीं चलाना चाहते, जो कैसे लोगों में अन-, जब अवेयरनेस जनरेट कराना चाहते हैं न्यूज़पेपर के थ्रू, लोगों को धीरे-धीरे सिखाना चाहते हैं कि ब्रिटिश जो है वो हमारे साथ गलत कर रहे हैं। बच्चे वो एक चीज़ और बिलीव करते हैं, वो इस चीज़ में बिलीव करते हैं कि अगर हम ब्रिटिश को बोलेंगे कि आप हमारे साथ गलत कर रहे हो तो वो धीरे-धीरे हमारी सारी बातें भी मान लेंगे। यानी अगर हम ब्रिटिश के आगे डिमांड करेंगे कि हमें हमें फ्रीडम चाहिए, हमें आप आज़ादी दिलाओ, तो बच्चे वो मान भी लेंगे। तो ये जो मॉडरेट का तरीका था वो क्या था, Moderate leaders wanted to develop public awareness about unjust nature of British rule. अब ये किसके थ्रू करते थे? तो ये न्यूज़पेपर पब्लिश करके, आर्टिकल्स लिख के और ये बता के कि ब्रिटिश हमारे साथ गलत कर रहे हैं। यानी ये कोई मूवमेंट नहीं चलाना चाह रहे थे, ये कुछ अलग नहीं करना चाह रहे थे, ये सिर्फ न्यूज़पेपर में लिख के लोगों में अवेयरनेस जनरेट कराना चाह रहे थे। अब बच्चे उनने अपनी स्पीचेस में काफी क्रिटिसाइज किया ब्रिटिश को और जनता को इकट्ठा करने का कोशिश भी किया। कैसे? पब्लिक स्पीचेस देके कि ब्रिटिश हमारे साथ कितना गलत कर रहे हैं। पर अगेन इनने कोई मूवमेंट चलाने की कोशिश नहीं की, ठीक है। फिर इनने थर्ड पॉइंट जो है, जो कि हमने अभी डिस्कस किया, ये क्या बिलीव करते थे? ये ये बिलीव करते थे कि ब्रिटिश जो है अगर हम उनको कहेंगे कि ये हमारी मांगे हैं, ये हमारी डिमांड है, वो धीरे-धीरे उसको पूरा कर देंगे। यानी जो थर्ड पॉइंट है, they felt British had respect for ideals of freedom and justice and if they accept the just demand of Indians. What was necessary therefore was to express these demands and make the government aware of the feelings. मतलब ये ये सोचते थे कि अगर हमने सरकार को अवेयर करा लिया कि आप जो हमारे साथ कर रहे हो गलत कर रहे हो, तो वो शायद गिल्ट में आके हमको फ्रीडम दे देंगे। तो ये नोशन क्या सही था क्या? कमेंट में बताओ बच्चों, क्या ये नोशन सही था क्या मॉडरेट्स का कि ब्रिटिश को अगर हम ये कहेंगे कि ये देखिए हमारी ये ये प्रॉब्लम है, प्लीज आप हमारी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दीजिए, तो क्या वो सॉल्व कर देंगे क्या? आंसर बताइए बच्चे लोग इसका। तो ये मॉडरेट्स का जो तरीका था क्या वो सही था क्या? ये जो उनकी सोच थी वो सही थी क्या? ठीक है, सृष्टि साक्षी पूछ रहे हैं whose idea was to create the INC group. बच्चे सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो थे, मेन ड्राइविंग फोर्स जो थे बनाने का इंडियन नेशनल कांग्रेस को, वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। ठीक है, no ma'am, no ma'am, okay very good. तो ये मॉडरेट का जो तरीका आता था डेफिनेटली ये बिल्कुल गलत था। अगर वो ये सोच रहे थे कि ब्रिटिश जो है अगर हम उनसे डिमांड करेंगे और वो हमको फ्रीडम दे देंगे, डेफिनेटली ये गलत था। पर बच्चे अब लीडर्स हैं, उनने कुछ तो अच्छा काम भी किया होगा। अब हम मॉडरेट्स भी पढ़ रहे हैं, हम रेडिकल्स भी पढ़ रहे हैं, तो मॉडरेट्स ने भी डेफिनेटली कुछ ना कुछ डिमांड रखी होगी, कुछ ना कुछ अच्छा काम भी किया होगा। तो बच्चे अगर हम बात करें मॉडरेट्स ने क्या-क्या डिमांड रखी थी ब्रिटिश के आगे, क्योंकि वो ऐसा सोचते थे ना कि अगर हम डिमांड रखेंगे तो ब्रिटिश हमारी डिमांड पूरी कर देंगे, तो अब डिमांड भी तो कुछ रखी होगी। तो बच्चे डिमांड क्या रखी थी उनने? सबसे पहली डिमांड जो उनने रखी थी बच्चे वो थी इंडियन का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। कहां पर? लेजिस्लेटिव काउंसिल में। बच्चे लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या है? जहां पे लॉ बनाए जाते हैं, यानी जो कंट्री को रूल करने के लिए आप जो लॉ बनाओगे वहां पे किसका रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए? वहां पे रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए लेजिस्लेटिव काउंसिल का। फिर बच्चे दूसरी डिमांड इनने क्या रखी थी कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है उसको क्या हो जाना चाहिए? उसको इंडियनाइज्ड हो जाना चाहिए। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है बच्चे कि एडमिनिस्ट्रेशन में जितने भी लोग हैं उनमें इंडियन का भी पार्टिसिपेशन बराबर होना चाहिए। इससे हमें क्या पता चलता है कि administration, ma'am criticised means Abhinav Gupta, बच्चे क्रिटिसाइज्ड मींस जब तक, जब आप सामने वाले को ये बताओ कि आप उ-, कितना गलत कर रहे हो, आप उसको ये चीज बताओ कि आपने हमारे साथ क्या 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 गलत किया है, उसको हम बोलते हैं क्रिटिसाइज करना। ए के व्लॉग्स बच्चे क्या रिपीट करना है आप मुझे वो बताइए कमेंट में। Abhinav Gupta, okay I think I have told criticise का मतलब, ठीक है, ठीक है। बच्चे हु वर मॉडरेट्स पूछ रहे हैं ममता पांडे। बच्चे मॉडरेट लीडर अभी जो हमने इनिशियल नाम पढ़े हैं, फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, डब्ल्यू सी बनर्जी, बच्चे ये सारे ही मॉडरेट लीडर्स थे, ठीक है। जो हमने अर्ली कांग्रेस के लीडर्स पढ़े हैं जो कि 20 साल तक थे मेन एम में, मेन लीड में, बच्चे वो सारे मॉडरेट लीडर्स ही थे, ठीक है। अब बच्चे एडमिनिस्ट्रेशन का क्या मतलब है? कंट्री को चलाने के लिए हमें क्या चाहिए? सिविल सर्वेंट चाहिए, आईएएस ऑफिसर्स होते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन में कौन होते हैं? आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को पुलिस सर्विस में भी जाना होगा, बहुत सारे लोगों को आईएएस बनना होगा। तो बच्चे आईएएस और आईपीएस कौन है? एडमिनिस्ट्रेशन चलाने वाले, कंट्री का देखरेख करने वाले, कंट्री का कारोबार चलाने वाले। तो बच्चे एडमिनिस्ट्रेशन में जितने भी लोग थे वो कौन थे? मेनली ब्रिटिश थे। तो मॉडरेट्स ने क्या डिमांड किया कि एडमिनिस्ट्रेशन में इंडियंस लाओ। अब ये कैसे डिमांड किया उनने? ये कह के कि जो सिविल सर्विसेज का एग्जाम है, किसका एग्जाम? सिविल सर्विसेज का। बच्चे सिविल सर्विस का एग्जाम किस लिए होता है? आईएएस और आईपीएस रिक्रूट करने के लिए ही होता है। तो सिविल सर्विस का जो एग्जाम है वो कहाँ होना चाहिए? अभी तक लंदन में हो रहा था, वो डिमांड कर रहे हैं मॉडरेट लीडर्स कि वो इंडिया में भी होना चाहिए, India as well as in London. अब तक कहाँ हो रहा था? सिर्फ लंदन में। उनने बोला नहीं, ये एग्जाम इंडिया में भी कराओ और एडमिनिस्ट्रेशन में इंडियंस को भी लेकर आओ, ठीक है। अब बच्चे, ठीक है, अब बच्चे जो थर्ड डिमांड है इनकी, इनकी जो थर्ड डिमांड थी वो क्या थी? इनकी जो थर्ड डिमांड थी बच्चे वो थी कि आप जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को भी सेपरेट कर दो। क्या कर दो? Separation of executive and judiciary. अब इसका क्या मतलब है?
बच्चे जुडिशरी का मतलब है जस्टिस दिलाना और एग्जीक्यूटिव का क्या मतलब है? लॉ जो बने हैं उसको कंट्री में इंप्लीमेंट कराना। अब आप ऐसा समझो, कोई लॉ है जिससे आप परेशान हो, आप सिटीजन हो, कोई किसी लॉ में आपके साथ गलत हुआ है, आप जा रहे किसके पास हो? जुडिशरी के पास। पर बच्चे आपको पता चलता है कि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी का बंदा है वो तो सेम है, तो क्या आपको जस्टिस मिल पाएगा फेयर? नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जिसने आपके साथ रॉन्ग किया है वो आपको कैसे जस्टिस दे सकता है। तो इसीलिए मॉडरेट्स ने बोला कि भैया सेपरेशन करो किसका, एग्जीक्यूटिव का और जुडिशरी का, ठीक है। अब बच्चे ये तो रही बात किसकी, पॉलिटिकल डिमांड की। दूसरा उनने क्या किया, उनने कुछ इश्यूज भी रेस किए, उनने कुछ दिक्कतें भी बताई कि क्या-क्या दिक्कतें हम फेस कर रहे हैं आपके रूल से। उनने सबसे पहले दिक्कतें बताई पॉवर्टी। उनने बोला कि ब्रिटिश आपके रूल की वजह से इंडिया में गरीबी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, इंडिया का जो फार्मर्स है वो काफ़ी ज़्यादा क्या फेस कर रहे हैं, हर साल फमाइन फेस कर रहे हैं, क्योंकि आपने इतना ज़्यादा लैंड रेवेन्यू ले लिया है कि अब उनके पास अपने कल्टीवेशन करने के लिए भी पैसा नहीं बचा है, वो एक डेट में फंस गए हैं और क्या आ रही है, वो पॉवर्टी में भी फंस चुके हैं और वो अकाल पे अकाल इंडिया में आता जा रहा है, ठीक है। फिर बच्चे तीसरा इशू उनने क्या रेस किया कि आपका जो ये लैंड रेवेन्यू सिस्टम है, यानी आप जो ये लैंड पे टैक्स लगा रहे हो, ये कैसा है, ये बहुत ज्यादा खराब है, ये बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइटेटिव है। बच्चे एक्सप्लॉइटेटिव का मतलब जो किसी को बहुत ज्यादा परेशान करे या बहुत ज्यादा किसी के अगेंस्ट हो या बहुत ज्यादा किसी को इतना ज्यादा वो उनसे एक्सट्रैक्ट कर ले कि उनके पास एंड में कुछ बचे ही नहीं, ठीक है। अब बच्चे ये तो रही बात इनके इश्यूज की। अब इनने इकोनॉमिक डिमांड भी कुछ करी होगी, इनने कहा होगा कि इकोनॉमी में भी आपको हमारे साथ कुछ अच्छा करना चाहिए। रमेश में ओके मैम, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव क्यों अलग करवाने के लिए कहा था? बच्चे इसीलिए कहा था अलग कराने के लिए। अब तक क्या हो रहा था, जो आप एग्जीक्यूटिव का क्या काम है, एग्जीक्यूटिव का काम है लॉ को बनाना, ठीक है। जुडिशरी का क्या काम, लॉ को इंप्लीमेंट कराना, सॉरी। एग्जीक्यूटिव का क्या काम है, कोई भी लॉ बना हुआ है उसको इंडिया लेवल पे इंप्लीमेंट कराना। अब बच्चे जुडिशरी का क्या काम है, अगर आपको उस लॉ से कोई दिक्कत है तो आप जस्टिस के लिए कहाँ जा सकते हो, जुडिशरी के पास जा सकते हो। पर आप ऐसा सोचो कि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में सेम ही बंदा बैठा है, तो क्या बच्चे वो आपको प्योर जस्टिस दिलवा पाएगा क्या? वो तो कहेगा कि मैंने जो लॉ इंप्लीमेंट किया है वो बिल्कुल सही किया है, हालांकि वो गलत भी हो सकता है, पर क्योंकि वो सेम बंदा है तो वो, वो ये चीज एक्सेप्ट नहीं करेगा। इसीलिए उनने कहा कि इन दोनों का क्या होना चाहिए, सेपरेशन होना चाहिए, ठीक है। अब बच्चे उन्हें इकोनॉमिक डिमांड क्या-क्या रेस की, उनने कुछ इकोनॉमिक डिमांड भी रेस की होगी। उनने सबसे पहले बोला कि आप ये जो इरिगेशन है, इस पे टैक्स को क्या करो बच्चे, डिक्रीज करो। आपने जो इरिगेशन करने पे, खेती करने पे आपने जो ये टैक्स लगा रखा है, आप उसको क्या करो, डिक्रीज करो, ठीक है। आपने जो फॉरेस्ट के लोगों के साथ, जो फॉरेस्ट ट्राइबल कम्युनिटी के साथ गलत कर रखा है बच्चे, उसको आप, मैम ये जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर क्या होता है, ठीक है बच्चे, एक तरीके से आप समझ लो कोई लॉ है, लॉ बनाने का काम किसका है, लेजिस्लेचर का है, उसको इम्प्लीमेंट कराने का काम किसका है, एग्जीक्यूटिव का है। अब वो चेक करना कि वो लॉ सही है या गलत है, लोगों के हित में है या नहीं है, वो किसका काम है, वो जुडिशरी का काम है, ठीक है। अब बच्चे वापस इस पे आएँगे, इनने इकोनॉमिक डिमांड और क्या की कि आपने जो लैंड रेवेन्यू इतना ज्यादा लगा रखा है, आप उसको क्या करो, डिक्रीज करो, ठीक है। इरिगेशन पे टैक्स को डिक्रीज करो बच्चे, लैंड रेवेन्यू को डिक्रीज करो। आपने जो ये आर्म्स एक्ट पास कर रखा है, इसको क्या करो, आर्म्स एक्ट को अबॉलिश करो या खत्म करो, ठीक है। तो बच्चे अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मॉडरेट्स ने क्या-क्या डिमांड रखी थी, तो आप ऐसे बाइफर्केशन कर सकते हो, इकोनॉमिक डिमांड्स, पॉलिटिकल डिमांड्स और लास्ट में उनने क्या-क्या इशू भी रेस किए, आप इस तरीके से फ्लो चार्ट बना के कंप्लीटली लिख सकते हो, ठीक है। अब बच्चे ये तो इनने डिमांड रेस करी, ये तो बात हो गई हमारी मॉडरेट्स की, इनने ये डिमांड रेस करी, इनकी ये डिमांड जो है वो ब्रिटिश ने कुछ मानी कुछ नहीं भी मानी, ठीक है। अब अगर हम बात करें बच्चे दूसरा टाइप मॉडरेट्स के बाद, तो कौन थे वो? वो थे एक्सट्रीमिस्ट। कौन थे? रेडिकल्स या फिर एक्सट्रीमिस्ट। अब बच्चे इनमें जो सबसे तीन इंपॉर्टेंट नाम है हमारे लिए वो कौन है? लाल, बाल, पाल, ठीक है। Lal is for Lala Lajpat Rai, Bal is for Bal Gangadhar Tilak and Pal is for Bipin Chandra Pal. तो बच्चे जब भी हम एक्सट्रीम या रेडिकल लीडर्स की बात करेंगे तो हमेशा इन तीनों का नाम आएगा। अब बच्चे freedom is our birth right, ये स्लोगन किसने दिया है? जल्दी जल्दी बताएँगे, जल्दी जल्दी बताएँगे ये किसने दिया है freedom is our birth right. बच्चे ये जो स्लोगन दिया है वो दिया है बाल गंगाधर तिलक जी ने, ठीक है। Freedom is our birth right आपसे पूछ सकते हैं। आयुष मौर्य ले लिया आपका नाम, ठीक है, ओके। तो लाल, लाल बाल पाल जो है वो तीन इंपॉर्टेंट लीडर है and freedom is our birth right यानी फ्रीडम जो है वो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है। ये किसने कहा है? ये कहा है बाल गंगाधर तिलक जी ने, ठीक है बच्चों। तो अब हम एक्सट्रीम लीडर्स की तो हमने बात तो कर ली कि लीडर्स कौन-कौन थे, अब इनका काम करने का तरीका कैसा था ये भी जानना पड़ेगा, ये काम करते कैसे थे। तो बच्चे जो एक्सट्रीम्स थे या फिर जो रेडिकल्स थे वो किस चीज में बिलीव करते थे?
सबसे पहले तो हम ये क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि how was the politics of radicals within the Congress different from that of moderates. ये आपसे एक प्रोबेबल क्वेश्चन बन सकता है कि रेडिकल का काम करने का तरीका मॉडरेट से कैसे अलग था। तो बच्चे मॉडरेट से ऐसे अलग था कि जो ये मॉडरेट का प्रेयर और पेटिशन करने वाला तरीका है, जो ब्रिटिश से प्रेयर करने का है कि प्लीज हमारी मांगे सुन लो, प्लीज हमारी डिमांड एक्सेप्ट कर लो, प्लीज हमने जितनी भी डिमांडें रखी है उनको सुन लो, उनको ये तरीका बिल्कुल भी पसंद नहीं है। यानी वो क्रिटिसाइज करते हैं मॉडरेट के पॉलिटिक्स ऑफ प्रेयर को, यानी जो प्रे कर करके अपनी डिमांड मांगने वाला तरीका है वो उसके सख्त खिलाफ है। दूसरा चीज वो किस पे एम्फोसिस करते हैं बच्चा लोग, तो वो एम्फोसिस करते हैं सेल्फ रिलायंस और कंस्ट्रक्टिव वर्क के। सेल्फ रिलायंस से मतलब है जब आप आत्मनिर्भर हो, यानी इंडिया जब किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। वंश राजपूत ओके ठीक है, पीयूष कुमार इसके नोट्स बच्चे आपको ऐप में मिल जाएंगे, ठीक है, ठीक है। Ma'am freedom is our birth right and we shall have it. Yes बच्चे इट इज दैट। ये हमने सिर्फ एक लाइन टॉप लाइन ली है कि वो बोलना क्या चाह रहे हैं आर्यन वेदांतु, ओके ठीक है। अब, अब बच्चे उनने क्या एम्फोसिस था उनका, दो चीजों में एम्फोसिस था, एक था सेल्फ रिलायंस और दूसरा था कंस्ट्रक्टिव वर्क। बच्चे सेल्फ रिलायंस का मतलब है आत्मनिर्भरता, यानी जब आप किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं हो। वो इंडियंस को बोलते थे कि हमें ब्रिटिश पे डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है, हमें हमारी नेशनल एजुकेशन को प्रमोट करना चाहिए, हमें लोकल लैंग्वेजेस को प्रमोट करना चाहिए, हमें जो लोकल बिजनेसेस हैं उनको प्रमोट करना चाहिए। जैसे बच्चे आज की तारीख में है ना आत्मनिर्भर भारत, बस उसी तरीके से एक्सट्रीम लीडर्स भी बिलीव करते थे आत्मनिर्भर भारत में, ठीक है। अब दूसरी चीज वो क्या बोलते थे, कंस्ट्रक्टिव वर्क। बच्चे कंस्ट्रक्टिव वर्क का क्या मतलब है? कंस्ट्रक्टिव वर्क का मतलब है जब आप काम कर रहे हो किस पे, लोगों की एजुकेशन पे, लोगों को अवेयरनेस जनरेट कराने में, लोगों को जागरूक बनाने में, तो बच्चे हम उसको एक तरीके से बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव वर्क। जब आप लोकल बिजनेसेस को प्रमोट कर रहे हो, these all are examples of constructive work. तो बच्चे ये मॉडरेट्स को क्रिटिसाइज करते थे किस लिए, उनकी प्रेयर पॉलिटिक्स की वजह से। इनके दो फोकस क्या-क्या थे, एक था सेल्फ रिलायंस और दूसरा था कंस्ट्रक्टिव वर्क। ये चीज याद रखनी है। थर्ड पॉइंट इनने किसके लिए कॉल दिया था, इनने सेल्फ रूल या फिर स्वराज के लिए रूल दिया था, यानी इंडियन को रूल करने का अधिकार है किसी पे तो वो किस पे है, सिर्फ और सिर्फ इंडियंस पे, ना कि ब्रिटिश पे। तो बच्चे आपको मेन तीन पॉइंट याद रखने हैं, Swaraj, self reliance, constructive work, और ये क्रिटिसाइज करते थे किसको, प्रेयर पॉलिटिक्स को, किसकी, मॉडरेट्स की, ठीक है। इर्तिका भट्ट आपको डाउट है, आप सीधा डाउट आपका पिन कर दीजिए, आपका डाउट सीधा लिख लीजिए।
ठीक है इर्तिका, ओके, आप आपका जो भी डाउट है बच्चे, डाउट लिखने की बजाय आप सीधा डाउट आपका जो भी है उसको टाइप कर दीजिए, ठीक है। अब बच्चे हमने देखा मॉडरेट, हमने देखा एक्सट्रीमिस्ट। अब कुछ ऐसा होगा कि मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट को साथ में आना पड़ जाएगा, यानी अब जो मॉडरेट्स हैं वो किसके साथ आ गए? एक्सट्रीमिस्ट के साथ आ गए, यानी अब दोनों मिलके लड़ेंगे। अब ऐसा क्या हुआ कि दोनों अब मिलके लड़ेंगे? तो बच्चे अब ऐसी चीज हुई कि अब हो गया पार्टीशन ऑफ बंगाल। क्या हो गया? पार्टीशन ऑफ बंगाल। तो बच्चे ये हुआ कब? ये हुआ 1905 में। इसको करा किसने? तो बच्चे वाइसरॉय, जैसे आज के टाइम में हमारे गवर्नर होते हैं स्टेट के, वैसे ब्रिटिश के वाइसरॉय होते थे। कर्जन ने पार्टीशन किया किसका? बंगाल का। अब बच्चे बंगाल का पार्टीशन कैसे किया? तो एक तरफ तो बना दिया वेस्ट बंगाल, दूसरी तरफ बना दिया ईस्ट बंगाल, और ईस्ट बंगाल के साथ किसको जोड़ दिया? आसाम के स्टेट को जोड़ दिया। अब बच्चे ये जो वेस्ट बंगाल है, उस वक्त अगर हम आज के मैप देखें, ठीक है, इर्तिका भट्ट कह रहे हैं पॉलिटिकल डिमांड, ठीक है बच्चा, पॉलिटिकल डिमांड में बच्चा उनने तीन चार चीजें जो है वो डिमांड करी। एक डाउट है, इसको क्लियर करवा देते हैं कि पॉलिटिकल डिमांड क्या थी। तो बच्चे मॉडरेट्स ने पॉलिटिकल डिमांड जो करी उसमें सबसे पहला उनने जो बात बोली वो बोली कि इंडियंस का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए लेजिस्लेटिव काउंसिल में, यानी जो आपकी लॉ मेकिंग बॉडी है, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, उसमें इंडियंस को भी जोड़ो। उसमें सारे आपने जो ब्रिटिश के लोग भर रखे हैं उनमें इंडियंस का भी पार्ट होना चाहिए, इंडियंस को भी उसमें अटैच करो, इंडियंस को भी उसमें जोड़ो। बच्चे जो उनने दूसरी बात बोली वो क्या बोली कि एडमिनिस्ट्रेशन में इंडिया के लोग भी होने चाहिए, यानी जो आपके आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स हैं, जो आपके सिविल सर्वेंट हैं, उनमें भी इंडियंस को जोड़ो। अब कैसे जोड़ो कि जो बच-, आप जो ये सिविल सर्विसेज का एग्जाम करा रहे हो उसको आप अभी तक सिर्फ लंदन में करा रहे हो, पर अब आप वो डिमांड कर रहे हैं कि आप इसको इंडिया में भी करवाओ, ठीक है। तो एक बात इनने ये बोली। तीसरी चीज उनने क्या डिमांड की बच्चे कि जो एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी है इनको अलग-अलग करो, ये दोनों साथ में नहीं चाहिए हमें। एग्जीक्यूटिव का काम अलग है, जुडिशरी का काम अलग है, इन दोनों को अलग-अलग करो। फिर बच्चे इनने क्या कहा कि ये जो आपने आर्म्स एक्ट निकाला है जिसमें आपने इंडियंस को अलाउ नहीं किया है कि आप वो हथियार रखे, इसे भी हटाओ। आपने जो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट से हमारा एक्सप्रेशन रोकने की कोशिश की है, आप इसे भी रिमूव करो, ठीक है। तो ये सारे पॉलिटिकल डिमांड्स थी। I hope now it is clear Irtika. Now we'll move forward again.
पार्टीशन ऑफ बंगाल। अब बच्चे स्वदेशी एंड लीजेंड किड्स, बच्चे अभी हम उस पे आ रहे हैं, हम अभी स्वदेशी मूवमेंट को भी डिस्कस करेंगे। पहले पार्टीशन होगा तभी तो स्वदेशी होगा, ठीक है। स्वदेशी एंड बॉयकॉट पे हम आ रहे हैं। अब बच्चे कर्जन ने क्या किया, पार्टीशन कर दिया बंगाल को। कितने हिस्सों में? दो हिस्सों में, एक वेस्ट बंगाल, दूसरा ईस्ट बंगाल। अब बच्चे वेस्ट बंगाल में उस वक्त आज का जो स्टेट बिहार है और उड़ीसा है, आज ये अलग-अलग स्टेट है, पर बच्चे पहले ये सब पार्ट किसका थे? वेस्ट बंगाल का ही पार्ट थे, ठीक है, बंगाल में ही आते थे ये सारे स्टेट्स। अब बच्चे अब इन्हें पार्टीशन तो कर दिया, इनने रीजन क्या दिया? इनने रीजन ये दिया कि क्योंकि बंगाल जो है इतना बड़ा स्टेट है तो हम इसे रूल नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस की वजह से, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस की वजह से हम इसको क्या कर रहे हैं, हम इसको डिवाइड कर रहे हैं दो हिस्सों में कि बंगाल इतना बड़ा स्टेट है, हम इसे रूल नहीं कर पा रहे हैं अकेले, तो हम इसीलिए क्या कर रहे हैं, बंगाल के दो टुकड़े कर रहे हैं ताकि हम एडमिनिस्ट्रेशन में क्या ला पाए, कन्वीनियंस ला पाए। कन्वीनियंस ला पाए यानी हम एडमिनिस्ट्रेशन को इजीली रन कर पाए, ठीक है। अब एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस लाने की उनने बात करी, पर बच्चे क्या ये रियल इंटेंशन था? कमेंट में बताओ क्या ये रियल इंटेंशन था? एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस क्या रियल इंटेंशन था? बिल्कुल नहीं था। रियल इंटेंशन क्या था या रियल मोटिव क्या था? बच्चे वो ये नहीं चाहते थे कि बंगाल के जो पॉलिटिशियंस हैं, बंगाल में जो पॉलिटिशियंस हैं वो लोगों को इन्फ्लुएंस नहीं कर कर पाए, इसीलिए उनने क्या किया, उसको डिवाइड कर दिया। Bengali politicians, Bengali politicians should not be able to influence people. यानी बंगाल में जो नेशनलिज्म की फीलिंग आ रही है, लोगों में जो नेशनलिज्म की भावना आ रही है, उसको हटाने के लिए उनने क्या किया, बंगाल को ही डिवाइड कर दिया कि नेशनलिज्म की फीलिंग को ही अगर हम कट कर देंगे तो ये जो आगे धीरे धीरे ये जो मूवमेंट या इकट्ठा होने की बात बोल रहे हैं लोग, जो हमारे अगेंस्ट इकट्ठा होने की कोशिश कर रहे हैं, वो खत्म हो जाएगा। इसीलिए आपसे क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं बच्चा लोग कि रीजन स्टेटेड क्या था, यानी बताया गया रीजन क्या था, तो बताया गया रीजन क्या था, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस। पर बच्चे असली रीजन क्या था या रियल मोटिव क्या था? तो बच्चे असली मोटिव ये था कि बंगाली पॉलिटिशियंस जो है या फिर बंगाली पॉलिटिशियंस जो है वो इन्फ्लुएंस नहीं कर पाए लोगों को, वो नेशनलिज्म जो है उसको स्प्रेड नहीं होने दे पाए, इसीलिए उनने क्या किया, बंगाल के दो हिस्से कर दिए, उनने एक तरीके से डिवाइड एंड रूल कर दिया, ठीक है। अब बच्चे ठीक है, मिशन ग्रिगोरियन पूछ रहे हैं मैम बांग्लादेश ईस्ट बंगाल में आता था क्या? बिल्कुल बच्चे, जो आपका बांग्लादेश वाला पार्ट था वो आपका कुछ पार्ट उसमें ईस्ट बंगाल में आता था। Ma'am please explain, Piyush Kumar बोल रहे हैं एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस। बच्चे एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस का मतलब ये हो गया कि आप जब एडमिनिस्ट्रेशन रन कर रहे हैं, आप जब सरकार चला रहे हैं, तो आपको क्या हो रहा है, क्योंकि स्टेट बहुत बड़ा है तो आप वो सरकार अच्छे से नहीं चला पा रहे हैं, तो इसीलिए आप कह रहे हैं कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन में काफ़ी दिक्कतें आ रही है बड़े स्टेट होने की वजह से, इसीलिए हम क्या कर रहे हैं, इसके दो हिस्से कर रहे हैं ताकि क्या हो, हम आराम से इसको रूल कर पाए। एक पार्ट को अलग लोग रूल करेंगे, एक पार्ट को अलग रूल अलग लोग रूल करेंगे। तो बच्चे इसका मतलब है एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस, यानी एडमिनिस्ट्रेशन में इजी हो जाए, सहूलियत हो जाए इतने बड़े स्टेट के लिए, इसीलिए हम उसके दो टुकड़े कर रहे हैं। ठीक है, मयूरराज बोल रहे हैं ma'am explain Swaraj in detail. बच्चे हम करेंगे आगे, अभी स्वराज आएगा, वी विल डिस्कस, स्वदेशी में स्वराज को डिस्कस करेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके बच्चे। तो अब क्या हुआ, पार्टीशन हो गया बंगाल का। अब क्या इंडियंस चुप रहेंगे क्या? जी नहीं, इंडियंस चुप नहीं रहेंगे। तो इंडियंस ने बंगाल पार्टीशन के रिस्पॉन्स में क्या लॉन्च किया? स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च किया। बच्चे क्या लॉन्च किया? स्वदेशी मूवमेंट लॉन्च किया। अब स्वदेशी मूवमेंट में क्या था? तो बच्चे अब तक जितने भी मूवमेंट हो रहे थे, अभी तक कोई बड़े लेवल पे मूवमेंट हुआ नहीं था, लोग जो है सिर्फ न्यूज़पेपर के थ्रू ये जान रहे थे कि हमारे साथ गलत हो रहा है। पर बच्चे पहली बार ऐसा हुआ था कि इतने लार्ज स्केल पे लोग इकट्ठा हुए थे और प्रोटेस्ट किए थे। ऐसा क्या कब हो रहा था? पहली बार हो रहा था। पहली बार ऐसा हो रहा था कि मासेस इतनी ज्यादा इकट्ठा होके अपने राइट्स के लिए फाइट करने के लिए निकल पड़ी थी। तो बच्चे हम कह सकते हैं the partition of Bengal infuriated people all over the India. यानी बच्चे जब पार्टीशन हुआ, इन्फ्यूरिएटेड का मतलब लोगों को बहुत गुस्सा आया, यानी लोग एंग्री हो गए ऑल ओवर दी इंडिया से। अब बच्चे जो मॉडरेट्स और रेडिकल्स थे, इनने जो पार्टीशन है उसको अपोज किया और दोनों ने साथ में आके क्या लॉन्च करने के लिए स्टार्ट किया, उनने लोगों ने लोगों को इकट्ठा किया, मास प्रोटेस्ट डेवलप किया। और बच्चे इस मूवमेंट को क्या बोला गया? इस मूवमेंट को बोला गया स्वदेशी मूवमेंट। यानी अपने देश के लिए लड़ाई जो हो रही है, अपने देश के लिए जो हम लड़ रहे हैं, उसको क्या बोलेंगे? स्वदेशी मूवमेंट। इसलिए इसका नाम क्या था? स्वदेशी मूवमेंट था बंगाल में। बच्चे इस मूवमेंट का एक और नाम था, क्या नाम था? वंदे मातरम मूवमेंट। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। तो बच्चे इस फैक्ट को भी याद रखना है, कई बार आपसे ये पूछ सकते हैं कि वंदे मातरम मूवमेंट किस मूवमेंट का दूसरा नाम था, तो किसका नाम था दूसरा मूवमेंट? स्वदेशी मूवमेंट का। ठीक है, अब बच्चे जो स्वदेशी मूवमेंट है इसने क्या भावना जनरेट करी लोगों में? तो इसने जनरेट करी सेल्फ हेल्प। सेल्फ हेल्प से मतलब है कि हमें किसी पे भी डिपेंड नहीं होना है, हमें अपना काम खुद करना है, हमें इंडस्ट्रीज के लिए भी किसी पे डिपेंडेंट नहीं होना है, हमें जो भी प्रोडक्शन करना है वो खुद के लेवल पे करना है, ठीक है। अभी तक क्या हो रहा था, हम किसी भी गुड्स के लिए किस पे डिपेंडेंट है, ब्रिटिश पे डिपेंडेंट है। ये बोलेंगे नहीं, हमें स्वराज चाहिए, हमें जो भी चीजें करनी है वो कैसी होनी चाहिए, मेड इन इंडिया होनी चाहिए। हम क्या होने चाहिए, सेल्फ रिलायंट होने चाहिए। हमें रूल करने वाला कौन होना चाहिए, खुद इंडियंस होने चाहिए, ठीक है। समझ में आया? तो बच्चे ये किसकी बात करेंगे, स्वराज की बात करेंगे, यानी सेल्फ हेल्प या फिर सेल्फ रूल, यानी खुद का रूल, यानी इंडियंस का खुद का रूल होना चाहिए। फिर बच्चे ये क्या कहेंगे, स्वदेशी एंटरप्राइज, यानी जो मेड इन इंडिया एंटरप्राइज है उसको हमें प्रमोट कराना चाहिए। मेड इन ब्रिटिश नहीं, मेड इन इंडिया को प्रमोट करना चाहिए। स्वदेशी एंटरप्राइज का मतलब ये हो गया जितने भी बिजनेस है वो कैसे होने चाहिए, मेड इन इंडिया होने चाहिए। फिर बच्चे ये किसकी बात करेंगे, नेशनल एजुकेशन की बात करेंगे। जो पढ़ाई लिखाई का मीडियम है बच्चे वो कैसा होना चाहिए, वो होना चाहिए नेशनल, ठीक है, यानी मेड इन इंडिया होना चाहिए पढ़ाई भी, ब्रिटिश या वेस्टर्न एजुकेशन नहीं होनी चाहिए। फिर ये क्या कहेंगे बच्चे, हमें लैंग्वेजेस भी कैसी यूज करनी चाहिए, इंडियन लैंग्वेजेस यूज करनी चाहिए। मराठी हो गई, हिंदी हो गई, अलग-अलग हमारी इंडिया में इतनी सुंदर सुंदर भाषा है, हमें उसका प्रयोग करना चाहिए, इंग्लिश का प्रयोग नहीं करना चाहिए। फिर ये क्या कहेंगे, बॉयकॉट ऑफ ब्रिटिश इंस्टीट्यूट। बच्चे बॉयकॉट का मतलब है जितने भी ब्रिटिश इंस्टीट्यूशन है हमें उनको, उनके तरफ अपनी आंख बंद कर देनी चाहिए, यानी हमें उनको बिल्कुल इग्नोर करना चाहिए, हमें उनको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है, हमें उनको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, बिल्कुल इग्नोर करना चाहिए। बॉयकॉट का मतलब हो गया अवॉइड करना, ठीक है। तो बच्चे स्वदेशी इन सब की बात करेगा, सब चीज कैसी होनी चाहिए, मेड इन इंडिया होनी चाहिए। रूल किसका होना चाहिए, इंडियंस का होना चाहिए, ठीक है। तो बच्चे ये पहली बार था मासेस इतने लार्ज स्केल लेवल पे इकट्ठा हुई थी, ठीक है। अब स्वदेशी के बाद बच्चे क्या होगा, स्वदेशी मूवमेंट हो गया, ब्रिटिश ने क्या किया, इसको कहीं ना कहीं सप्रेस करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। Very good Naveena Singh, made in India, ठीक है। आंध्र प्रदेश जमुना आर्टिस्ट है, ठीक है। आंध्र प्रदेश में वंदे मातरम मूवमेंट क्यों कहते थे जबकि हर जगह स्वदेशी कह रहे थे? बच्चे वंदे मातरम का भी मतलब क्या है, आप इंडिया के लिए प्रमोट करने के लिए आप मा-, आप है ना नारा लगा रहे हैं, इसीलिए वहां पे नाम क्या पड़ गया, वंदे मातरम मूवमेंट पड़ गया, ठीक है। अब बच्चे स्वदेशी के बाद क्या ऐसी अलग-अलग डेवलपमेंट हुई, तो बच्चे स्वदेशी के बाद क्या देखने को मिला, रेवोल्यूशनरी वायलेंस का राइज देखने को मिला। रेवोल्यूशनरी वायलेंस से क्या मतलब है बच्चा लोग, रेवोल्यूशनरी वायलेंस से मतलब है जब आप वायलेंस का इस्तेमाल करें किसी भी मोटिव को अचीव करने के लिए। जब आप किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, वायलेंस का इस्तेमाल कर रहे हैं, violence used to achieve फ्रीडम। जब आप फ्रीडम अचीव करने के लिए वायलेंस का इस्तेमाल करें तो वो क्या है? रेवोल्यूशनरी वायलेंस है। तो बच्चे स्वदेशी मूवमेंट के बाद रेवोल्यूशनरी वायलेंस का भी राइज देखने को मिला। एक और डेवलपमेंट क्या देखने को मिला बच्चा लोग? तो मुस्लिम लैंडलॉर्ड्स इकट्ठा होके उनने किसकी स्थापना की? ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना की। कहां पर? ढाका में। बच्चा ढाका कहाँ है अभी? आज की डेट में बांग्लादेश में है, पर तब कहाँ था? तब इंडिया का पार्ट था। और Muslim League, All India Muslim League बनी कब? तो 1906 में बनी। अब अगेन बच्चे आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग बनी कब? तो 1906 में बनी। बनी कहाँ पे? तो ढाका में बनी। और बनी कब? तो 1906 में बनी। अब बच्चे जो लीग थी वो क्या थी? वो प्रो पार्टीशन थी, यानी लीग सपोर्ट कर रही थी पार्टीशन को। लीग जो है वो पार्टीशन ऑफ बंगाल को क्या कर रही थी? सपोर्ट कर रही थी। जबकि कांग्रेस जो है वो पार्टीशन के बिल्कुल अगेंस्ट थे। पर लीग ये बोल रही थी कि क्योंकि हमारा मुस्लिम मोटिव है और हम चाहते हैं मुस्लिम वेलफेयरिज्म, तो वो पार्टीशन के क्या थे? प्रो थे। अब बच्चे क्या हुआ फिर? लीग की भी कुछ डिमांड्स होगी। तो लीग की सबसे पहले क्या डिमांड थी? उन्हें चाहिए था सेपरेट इलेक्टोरेट। अब बच्चे सेपरेट इलेक्टोरेट का क्या मतलब है? बच्चे All India Muslim League form हुई है अंकिता जैन 1906 में, ठीक है, ढाका में, ठीक है, ठीक है। अब बच्चे इनकी सबसे पहले डिमांड क्या थी? इनकी सबसे पहले डिमांड थी सेपरेट इलेक्टोरेट्स की। सेपरेट इलेक्टोरेट से क्या मतलब है? सेपरेट इलेक्टोरेट से मतलब है बच्चे, फॉर एग्जाम्पल अगर वोटिंग हो रही है, वोटिंग हो रही है तो लीडर अगर मुस्लिम है तो उसमें जो वोट देने वाली जो जनता होगी वो भी क्या होगी? सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम होगी। अभी हम वोट तो किसी भी लीडर के लिए कोई भी जना वोट दे सकता है, पर अगर सेपरेट इलेक्टोरेट अगर किसी का बन गया है तो बच्चे अगर मुस्लिम लीडर है तो उसको वोट उसकी कम्युनिटी वाला मेंबर ही दे पाएगा, यानी अगर मुस्लिम लीडर है तो उसको वोट भी कौन देगा? मुस्लिम ही देगा। तो बच्चे इनने क्या डिमांड की? इनने डिमांड की कि हमको सेपरेट इलेक्टोरेट मिलना चाहिए, और ब्रिटिश ने उनकी ये डिमांड मान भी ली। ब्रिटिश ने उनकी ये डिमांड कब मानी? 1909 में, ठीक है। अब बच्चे हुआ क्या, रेडिकल और मॉडरेट्स जो थे वो साथ में थे स्वदेशी मूवमेंट के टाइम पे, पर 1907 में कुछ ऐसा हुआ कि स्वदेशी मूवमेंट में जो दो जो लोग साथ में थे यानी मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट, वो अब अलग हो गए। अब वो अलग क्यों हो गए, उनमें स्प्लिट क्यों आ गया? यानी 1907 में बच्चे क्या हुआ, कांग्रेस में स्प्लिट हो गया, यानी मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीम्स या फिर रेडिकल्स, वो अलग हो गए। अब वो अलग क्यों हुए? मॉडरेट चाह रहे थे कि हम जो ये बॉयकॉट कर रहे हैं ब्रिटिश को, हम जो ये अवॉइड कर रहे हैं ब्रिटिश को, अब ये हमें बंद कर देना चाहिए। वही रेडिकल क्या बोलेंगे? रेडिकल बोलेंगे कि हमें ये मूवमेंट जब तक चलाना चाहिए, हमें ये बॉयकॉट जब तक चलाना चाहिए जब तक हमें आज़ादी नहीं मिल जाती। अब बच्चे इन दोनों में, ये दोनों का व्यू अलग-अलग था, इसीलिए इन दोनों में क्या हो जाएगा? स्प्लिट हो जाएगा। कब? 1907 में। पर बच्चे फिर क्या होगा? 8 साल बाद वापस कुछ पॉलिटिकल सिचुएशन ऐसी आ जाएगी कि दोनों में वापस पैक्ट भी हो जाएगा, दोनों में सुलह भी हो जाएगी। कब? 1915 में कांग्रेस में वापस जो मॉडरेट और इलेक्टो जो एक्सट्रीम अलग हुए थे, मॉडरेट और रेडिकल अलग हुए थे, इनके बीच में क्या हो जाएगी? इनके बीच में सुलह हो जाएगी। इनके बीच में क्या हो जाएगा? दोनों साथ में आ जाएँगे। मिशन ग्रिगोरियन कह रहा है मैम लीग पार्टीशन को सपोर्ट क्यों कर रही थी? बच्चे लीग, मुस्लिम लीग पार्टीशन को सपोर्ट इसीलिए कर रही थी क्योंकि उसमें जब डिवीजन हो गया, पार्टीशन हो गया, तो बंगाल में जो पार्टीशन होने के बाद मुस्लिम की जो पॉपुलेशन थी वो मेजॉरिटी में आ गई थी। यानी अब मुस्लिम पॉपुलेशन जो है वो जो पहले माइनॉरिटी में थी अब वो मेजॉरिटी में आ गई। अब क्योंकि वो मेजॉरिटी में आ गई तो बच्चे मुस्लिम लीग तो डेफिनेटली उसको सपोर्ट करेगी। जब मुस्लिम की सारी मांगे पूरी हो रही है, उनकी मेजॉरिटी में वो आ रहे हैं, तो बच्चे वो क्यों फिर सपोर्ट नहीं करेंगे? इसीलिए उनने पार्टीशन जो है उसको सपोर्ट कर रहे थे। ठीक है, ये एक रीजन है। अब बच्चे कांग्रेस और मॉडरेट में हमने कांग्रेस में मॉडरेट और रेडिकल के बीच में स्प्लिट हो गया। अब ये स्प्लिट जो है ये खत्म कब हो जाएगा, यानी दोनों के बीच में सुलह कब हो जाएगी? 1915 में। अब बच्चे हमने ये भी देखा, हमने एक चीज ये भी देखी कि हमारे जो मॉडरेट्स और रेडिकल्स थे ये रीयूनाइट हो जाएँगे 1915 में। अब बच्चे हमने देखा कांग्रेस और मुस्लिम लीग जो थे वो भी पार्टीशन में अलग-अलग व्यू रखते थे, यानी दोनों में भी टसल था, दोनों में भी झगड़ा था, लड़ाई थी। अब बच्चे इन दोनों की भी लड़ाई कब सॉल्व हो जाएगी? 1916 में लखनऊ पैक्ट में। कब साइन, कब सॉल्व हो जाएगी? 1916 में लखनऊ पैक्ट में। किन के बीच में लड़ाई सॉल्व हो जाएगी बच्चे? तो हमारे कांग्रेस और मुस्लिम लीग में। यानी एक तरफ लड़ाई चल रही है मॉडरेट और रेडिकल की जो 1915 में सॉल्व हो जाएगी, और दूसरी लड़ाई जो चल रही थी किसके बीच में? मॉडरेट्स और रेडिकल्स हो गए रीयूनाइट। दूसरी लड़ाई चल रही थी कांग्रेस और हमारी मुस्लिम लीग में, वो दोनों के बीच में रीयूनाइट कब हो जाएगा? 1916 में, जब लखनऊ पैक्ट साइन हो जाएगा। ठीक है, यहां तक समझ में आया बच्चे? बिल्कुल बच्चे, अंकिता जैन बिल्कुल सही बोल रहे हो आप, लखनऊ पैक्ट में दोनों के बीच में लड़ाई सॉल्व हो गई थी। ठीक है, ठीक है, अब बच्चे जल्दी जल्दी आ जाएंगे, एक पार्ट हमारा खत्म हो गया है, एक क्वेश्चन खत्म हो गया है, बहुत सारा नॉलेज का ओवरलोड हो गया है, पर बच्चे स्पिरिट अपनी छोड़नी नहीं है, स्पिरिट अपनी बनाए रखनी है, क्योंकि एग्जाम बिल्कुल पास में है और हमें जल्दी जल्दी इस चैप्टर को खत्म करना है। तो बच्चे जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे कि who was the author of poverty and British un British rule in India. बच्चे इसके ऑथर कौन थे poverty and un British rule in India के? वेरी गुड, अब्दुल हामिद ने बोला है Dadabhai Naoroji is the correct answer. Option number B हमारा दादा भाई नौरोजी एकदम करेक्ट आंसर है। हिमेश, लखनऊ पैक्ट वो है जिसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने भी एक दूसरे की जो डिफरेंसेस है उसको खत्म कर दिया था। दोनों के बीच में जो लड़ाई चल रही थी पार्टीशन को लेके वो उनने सॉल्व कर दी थी, ठीक है। Option B, very good very good very good, Dadabhai Naoroji, ठीक है ठीक है। अब बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम। क्वेश्चन बोल रहा है the act allowed the government to confiscate the assets of newspaper including their printing press if the newspaper published anything that was found objectionable. बच्चे ये एक्ट कौन सा था, जल्दी जल्दी बताएंगे। ये एक्ट कौन सा था, कौन से एक्ट में बोला था कि आपके न्यूज़पेपर को जब्त कर दिया जाएगा, आपकी प्रिंटिंग प्रेस को जब्त कर दिया जाएगा अगर उसमें कुछ भी खराब ऑब्जेक्शनेबल चीज लगी तो। Very good, option number C बोल रहे हैं Abdul Hamid, very good very good. Aryan Vedantu very good, ठीक है, okay very good, everyone is doing really good. Vernacular press act था, option number C is the right answer, very good. अब बच्चे आगे बढ़ेंगे हम नेक्स्ट सेशन की ओर से पहले एक और क्वेश्चन हो जाए, नेक्स्ट सेशन से ब-, में बढ़ने से पहले एक और क्वेश्चन हो जाए कि बच्चे कौन सा मूवमेंट था जो कि लॉन्च हुआ था पार्टीशन ऑफ बंगाल के अगेंस्ट। बच्चे कौन सा मूवमेंट था, कौन सा मूवमेंट था, जल्दी जल्दी बताएंगे कौन सा मूवमेंट था जो कि पार्टीशन के अगेंस्ट लॉन्च हुआ था। ठीक है, वेरी गुड, सबने एकदम करेक्ट आंसर दिया है वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट का। अदिति गुप्ता सी, ठीक है, Naveena Singh okay, very good very good, ठीक है, आर्यन ठाकुर, ठीक है। चलिए बच्चे जल्दी जल्दी बताइए क्या कौन सा था? Swadeshi movement, very good very good. So correct answer क्या है हमारा? स्वदेशी मूवमेंट। अब बच्चे आगे बढ़ेंगे हम। अब बच्चे हम जो देखेंगे, हम सेकेंड फेज में घुस रहे हैं जो कि क्या है? ग्रोथ ऑफ मास नेशनलिज्म। अब बच्चे इसका क्या मतलब है ग्रोथ ऑफ मास नेशनलिज्म का? बच्चे ग्रोथ ऑफ मास नेशनलिज्म का ये मतलब है जब पब्लिक इकट्ठी होने लग जाए और अपने फाइट करने लग जाए अपने राइट्स के लिए, मासेस इकट्ठी होके मासेस में जब नेशनलिज्म की फीलिंग आ जाए कि बस अब हमारा देश है, हमें इसे खाली कराना है और अब हम इन गोरों को नहीं रहने देंगे, तो उसे हम क्या कहेंगे? इसे हम कहेंगे मास नेशनलिज्म। तो बच्चे this period of mass movement involving अलग अलग तरीके के लोग, peasant, tribal, students, women in large number. यानी बच्चे जब अलग अलग बैकग्राउंड से लोग इकट्ठा होके अपने राइट्स के लिए फाइट करे और ब्रिटिश रूल को भगाने की बात करे तो वो क्या है, वो मास नेशनलिज्म है। अब बच्चे मास नेशनलिज्म राइज हुआ, इसके पीछे कुछ तो रीजन होगा। क्या रीजन था? तो बच्चे वर्ल्ड लेवल पे अब क्या स्टार्ट हो गया था? वर्ल्ड लेवल पे अब स्टार्ट हो गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। क्या स्टार्ट हो गया था? First world war. बच्चे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ कब था स्टार्ट? 1914 के आसपास। अब इसकी वजह से क्या हुआ? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हमारा ब्रिटिश भी लड़ रहा था, हमारा ब्रिटेन भी लड़ रहा था। अब ब्रिटेन लड़ रहा था तो जिसकी इसकी वजह से क्या हो गया बच्चे, डिफेंस एक्सपेंडिचर बहुत ज्यादा बढ़ गया। कैसे बढ़ गया? आप अगर फाइट कर रहे हो, वॉर कर रहे हो, तो आपको आर्म्स चाहिए, आपको हथियार चाहिए। हथियार लेने के लिए आपको क्या चाहिए? पैसा चाहिए। और पैसा चाहिए तो आपको एक्सपेंडिचर बढ़ाना पड़ेगा, अपने एक्सपेंसेस बढ़ाने पड़ेंगे, अपनी पॉकेट मनी को बढ़ाना पड़ेगा। तो ब्रिटिश ने क्या किया बच्चे, डिफेंस एक्सपेंडिचर को बढ़ा दिया। पर डिफेंस एक्सपेंडिचर को बढ़ाया कैसे? लोगों पे टैक्सेस को बढ़ा के। यानी लोगों को बोला कि अब आपको ज्यादा टैक्स भरने पड़ेंगे, क्यों? ताकि हम हमारे डिफेंस एक्सपेंडिचर को बढ़ा पाए। तो बच्चे उनने क्या किया, लोगों पे टैक्सेस बढ़ा दिया, लोग जो बिजनेस चला रहे थे उस पे भी टैक्सेस बढ़ा दिया। दूसरा रीजन क्या हुआ बच्चे, चीजें बहुत महँगी हो गई। चीजें क्यों महँगी हो गई? क्योंकि सारा जितना भी रिसोर्सेस है वो कहाँ लगा हुआ है, वो वॉर लड़ने में लगा हुआ है। तो जितनी भी एसेंशियल कमोडिटी है उनकी कमी हो गई, उनकी कमी हो गई तो वो बहुत ज्यादा महँगी हो गई। तो बच्चे जिसकी वजह से क्या हो गया, लोगों को बहुत डिफिकल्टी होने लग गई। जो चीज पहले दस रुपए की मिल रही थी अब वो चीज सौ रुपए की मिल रही है। तो बच्चे कॉमन मैन बहुत ज्यादा हिट हो गया इसकी वजह से, वो काफी परेशानी फेस करने लग गया, लोगों में बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया, बहुत गरीबी आ गई लोगों में, ठीक है। इसकी वजह से क्या हुआ बच्चे, लोगों में गुस्सा आ गया तो मास नेशनलिज्म डेफिनेटली बढ़ेगा। वेरी कॉस्टली, वेरी गुड, ठीक है, ठीक है। अब बच्चे थर्ड डिमांड जो है वो क्या थी, थर्ड चीज क्या हुई या थर्ड इंपैक्ट क्या हुआ वॉर का? तो बच्चे थर्ड इंपैक्ट ये हुआ कि इंडस्ट्रियल गुड्स जो है उनकी डिमांड काफी ज्यादा बढ़ गई वर्ल्ड लेवल पे। यानी अगर आप वॉर लड़ रहे हो तो आपको चीजें चाहिए अलग-अलग, आपको अलग-अलग रिसोर्सेस चाहिए। तो बच्चे पहले जो चीजें इंडिया में बाहर से इंपोर्ट हो रही थी वो इंपोर्ट होना अब बंद हो गई। इंपोर्ट होना क्यों बंद हो गई? क्योंकि वो सारी चीजें अब वॉर में यूज होने लग गई। तो बच्चे इसकी वजह से एक अच्छी चीज क्या हुई, इंडियन इंडस्ट्रीज को फ्लरिश करने का मौका मिला। इंडियन इंडस्ट्रीज को टाइम मिला क्या चीज करने का, फ्लरिश होने का मौका मिला। तो बच्चे इसीलिए इंडियन इंडस्ट्रीज इस टाइम पे एक्सपैंड कर पाई। क्यों? क्योंकि बाहर से अब इंपोर्ट आना बंद हो गया, बाहर से इंपोर्ट आना बंद हो गया तो इंडिया को टाइम मिल गया, स्पेस मिल गया खुद का प्रोडक्शन करने का, खुद का प्रोडक्शन करने का। अब बच्चे क्या हुआ, अब आप वॉर लड़ रहे हो तो आपको क्या चाहिए? लोग चाहिए। ब्रिटिश ने क्या किया? विलेजेस से लोगों को उठा लिया और उनको सीधा कहाँ पे डाल दिया? उनको ले लिया, उनको डाल दिया सीधा वॉर में लड़ने के लिए। अब बच्चे जब उनको वॉर में लड़ने के लिए डाल दिया, जब वो वापस इंडिया में लौट के आए तो उनको रियलाइज हुआ कि ब्रिटिश तो वर्ल्ड लेवल पे कितना ज़्यादा ब्रिटिश ने आतंक मचा रखा है, ब्रिटिश ने वर्ल्ड लेवल पे कितना ज़्यादा गलत कर रखा है। तो बच्चे जब वो इंडिया में आए वापस तो उनकी एकदम लाइट जम, चमक गई, उनकी एकदम दिमाग की बत्ती चमक गई कि ब्रिटिश तो कितना ज़्यादा गलत कर रहे हैं, ब्रिटिश ने कितना ज़्यादा एक्सप्लॉइटेशन कर रखा है। तो बच्चे उनकी अवेयरनेस और भी ज़्यादा बढ़ गई, ठीक है। तो बच्चे आपका क्वेश्चन क्या आ सकता है, आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि इकोनॉमिक इम्पैक्ट और पॉलिटिकल इम्पैक्ट क्या हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का। तो बच्चे आपको ये सारे पॉइंट्स उसमें लिखने ही लिखने हैं, ठीक है। और मास नेशनलिज्म राइज होने के पीछे भी बच्चे यही रीजन थे। अब बच्चे क्या होगा, मास नेशनलिज्म तो राइज हो रहा है, ठीक है, लोग जो है एक तरीके से, ठीक है, आर्यन ठाकुर बोल रहे हैं अत्याचार, बिल्कुल उन्हें अब बिल्कुल समझ में आ गया कि उनके साथ क्या हो रहा है, गलत हो रहा है, ठीक है, उनके साथ बहुत अत्याचार हो रहा है, उनके साथ बहुत सारी चीजें गलत हो रही है, ठीक है, ओके। अब बच्चे क्या हुआ, मास नेशनलिज्म पब्लिक जो है इकट्ठा हो रही है, मूवमेंट के लिए लड़ रही है, उनके लिए अवेयरनेस भी आ रही है, साथ ही साथ में गांधी जी का भी एडवेंट हो जाता है। गांधी जी का एडवेंट यानी गांधी जी का भी आना हो जाता है, ठीक है, गांधी जी का आना हो जाता है, ठीक है, गांधी जी का एडवेंट हो जाएगा कहाँ पे, इंडिया में। अच्छा बच्चे, गांधी जी इंडिया में आने से पहले कहाँ पर थे, कौन बताएगा? गांधी जी इंडिया में आने से पहले कहाँ पर थे? Very good, Gandhi ji India में कब आए? He came to India in 1915। और बच्चे वो आए कहाँ से, यहाँ पे कहाँ है गांधी जी? तो ये रहे हमारे गांधी जी। ये फोटो कहाँ की है बच्चे? तो ये फोटो है नेटल कांग्रेस, नेटल कांग्रेस जो कि कहाँ पे थी, जो कि एक डरबन नाम की जगह थी। और डरबन कहाँ है बच्चे? डरबन है साउथ अफ्रीका में। डरबन कहाँ है? साउथ अफ्रीका में। तो बच्चे गांधी जी जब इंडिया आए थे वो ऑलरेडी साउथ अफ्रीका में जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था या जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था लोगों के साथ, उसमें फाइट करके आए थे। तो गांधी जी के पास ऑलरेडी बहुत एक्सपीरियंस था कहाँ का, साउथ अफ्रीका के फ्रीडम स्ट्रगल का। तो बच्चे इसलिए आपसे कभी भी पूछा जाए कि गांधी जी आए कहाँ से थे, तो गांधी जी साउथ अफ्रीका से आए थे। गांधी जी इंडिया कब आए? 1915 में आए। अब बच्चे गांधी जी जैसे ही इंडिया आए तो उनने एक साल तक क्या किया, गांधी जी ने अपने first year of career in India में, फर्स्ट ईयर इंडिया में जब वो आए, पहले साल उनने सिर्फ इंडिया का टूर किया। क्या किया उनने? इंडिया का सिर्फ टूर किया, ठीक है। तो गांधी जी टूर का मतलब बच्चे गांधी जी घूमे जगह जगह, लोगों की प्रॉब्लम समझी उनने। तो अपने अराइवल के बाद गांधी जी एक साल तक जगह जगह घूमे और उनने लोगों की प्रॉब्लम समझी, लोगों की तकलीफें समझी कि लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, ठीक है। मिशन ग्रेगोरियन पूछ रहे हैं पॉलिटिकल इंपैक्ट क्या हुआ वॉर का। बच्चे पॉलिटिकल इंपैक्ट ये हुआ वॉर का कि अब लोग जो है मासेस जो है वो और ज्यादा अवेयर हो गए कि ब्रिटिश रूल जो है वो कितना ज्यादा खराब है, यानी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है वो कितनी ज्यादा खराब है, लोगों को अब पता लगने लग गया, ठीक है। वेरी गुड, 1917 में चंपारण प्रतीक रॉकस्टार बोल रहे हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल। आर्यन ठाकुर बोल रहे हैं observe the problem of people. एक साल उनने टूर क्यों किया इंडिया का? लोगों की प्रॉब्लम समझने के लिए। अब बच्चे लोगों की प्रॉब्लम सिर्फ समझी नहीं, उनने तीन जगह पे सक्सेसफुल मूवमेंट भी चलाए अपने इनिशियल ईयर में। तो वो तीन जगह कौन कौन सी थी? एक थी चंपारण जो कि है बिहार में, दूसरी थी खेड़ा, एंड बच्चे तीसरी है अहमदाबाद, अहमदाबाद। तो बच्चे इन तीन जगह पे गांधी जी ने सक्सेसफुल सत्याग्रह भी चलाए। और सिर्फ सक्सेसफुल सत्याग्रह नहीं चलाए, ये अपने दो बहुत अच्छे अजीज दोस्तों से भी मिले। कौन-कौन इनके दोस्त बन गए इस टाइम पे? तो बच्चे एक दोस्त बने राजेंद्र प्रसाद और दूसरे जो इंपॉर्टेंट फ्रेंड बने वो कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है बच्चा लोग, वेरी गुड, ठीक है। पीयूष कुमार कह रहे हैं यस, ओके, ठीक है। तो इनने ये तीन जगह पे सक्सेसफुल सत्याग्रह चलाए, सक्सेसफुल मूवमेंट चलाए, और उनने दो जो है उनके जो कोलीग है या जो फ्रेंड है उनको जो आगे मूवमेंट में काफी कोऑपरेट करेंगे वो कौन थे? राजेंद्र प्रसाद एंड सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब बच्चे गांधी जी जब इंडिया आए, उनने एक साल टूर भी किया। एक साल टूर करने के बाद इंडिया में एक ऐसी बड़ी घटना हुई जिसके वजह से गांधी जी को पूरा मौका मिला मास मूवमेंट चलाने का, मास मूवमेंट इनिशिएट करने का। अब बच्चे वो बड़ी घटना क्या थी? वो थी रोलट एक्ट।
1919 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक ऐसा एक्ट पास किया जिसमें बच्चे क्या हुआ, फंडामेंटल राइट्स जैसे कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और पुलिस पावर जो है वो काफी ज्यादा बढ़ गई। बच्चे रोलट एक्ट के तहत ये हुआ कि सरकार अब किसी को भी उठा के जेल में डाल सकती है। आप इजी भाषा में समझना चाहो तो रोलट एक्ट में ये था। रोलट एक्ट में अगर सरकार को लग रहा है कि आप कुछ गलत काम कर रहे हो, वो आपको बिना किसी वार्निंग के या बिना किसी आपको प्रूफ करके आपको सीधा क्या कर देगी, जेल में उठा के डाल देगी। अब बच्चे ये एक्ट सोचो कितना गलत है, आप ऐसे ही किसी को भी उठा के जेल में कैसे डाल सकते हो? अगर आप कुछ कह रहे हो और सरकार को लग रहा है वो गलत है, वो आपको जेल में उठा के डाल देगी, ये कितना गलत हो रहा है। तो गांधी जी ने बोला ये बहुत गलत है, ये बहुत अत्याचार है कि आप लोगों के फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को रोक रहे हो, ठीक है। तो महात्मा गांधी, मोहम्मद अली जिन्ना और बहुत सारे अदर लीडर्स को ये फील हुआ कि गवर्नमेंट के पास ऐसा कोई राइट नहीं है कि वो पीपल के फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट करे, उसके बेसिक राइट को छीने। तो बच्चे इसीलिए इसी के अगेंस्ट, ये रॉलट एक्ट के अगेंस्ट ही गांधी जी ने क्या लॉन्च किया, रोलट सत्याग्रह। क्या लॉन्च किया? रोलट सत्याग्रह। इसमें लोगों को क्या कहा गांधी जी ने? गांधी जी ने ये कहा कि आप इस डे को ऐसा मानो कि ये एक डे ऑफ ह्यूमिलिएशन है, यानी ये एक ऐसा इतना बुरा दिन है कि अब हमसे बोलने का अधिकार भी छीना जा रहा है। इस डे पे आप जो है एक तरीके से पब्लिक लेवल पे प्रोटेस्ट करो और इस डे को क्या डिक्लेयर करो, ह्यूमिलिएशन डे डिक्लेयर करो, ठीक है। बिना मुकदमा चलाए हुए जेल डाल देना, ठीक है। Prateek Rockstar, very good very good, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अब बच्चे क्या हुआ, तो उनने बोला कि इस डे को हम एक डे ऑफ ह्यूमिलिएशन कहेंगे। लोगों को कहा अब आप सब लोग इकट्ठा हो और इस सत्याग्रह को चलाओ, पर एक ही शर्त रखी गांधी जी ने कि इस सत्याग्रह में वायलेंस नहीं होना चाहिए, यानी ये सत्याग्रह कैसा होना चाहिए, बिल्कुल नॉन वायलेंट होना चाहिए, ठीक है बच्चा। तो ये याद रखना है कि सत्याग्रह कैसा होगा, नॉन वायलेंट होगा। अब बच्चे इसी के लिए गांधी जी ने क्या फॉर्म कराई, सत्याग्रह सभा भी फॉर्म कराई रोलट एक्ट के अगेंस्ट ही। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि रोलर जो सत्याग्रह सभा है वो कौन से मूवमेंट में बनी थी? तो बच्चे सत्याग्रह सभा बनी है हमारे रोलट सत्याग्रह के लिए, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। अब बच्चे रोलट एक्ट पास हुआ है तो लोगों ने रोलट सत्याग्रह किया। अब रोलट सत्याग्रह किया तो सरकार भी चुप नहीं बैठेगी, ब्रिटिश ने भी सप्रेस करने की कोशिश की। और बच्चे ब्रिटिश ने ऐसे सप्रेस करने की कोशिश की कि उनने पास कर दिया उनने लोगों पे लाठीचार्ज तो किया ही किया, उसके साथ एक इतना बड़ा कांड हुआ जो हिस्ट्री में आज भी जिस पे बहुत धिक्कारा जाता है ब्रिटिश को, जो कि है जलियांवाला बाग मैसेकेयर। बच्चे, इस जलियांवाला बाग मैसेकेयर में क्या हुआ था, आज भी हम सुनते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि लोगों के साथ कितना बुरा किया गया था। बच्चे, लोग वहां पे इकट्ठे हुए थे बैसाखी का त्योहार मनाने के लिए, पर ब्रिटिश ने क्या किया, एक ही एंट्री डोर था उसको भी बंद कर दिया गया और लोगों पे ओपन आर्म फायरिंग कर दी गई, ओपन फायरिंग कर दी गई वो लोगों के पास जो सिर्फ बैसाखी सेलिब्रेट करने आए हैं। तो बच्चे, लोग आए किस लिए थे? बैसाखी सेलिब्रेट करने, पर ब्रिटिश ने क्या किया, वहां पे ओपन, एक तरीके से ओपन फायरिंग कर दी और जो एक एग्जिट थी उसको भी बंद कर दिया, यानी लोग जो है वो अब बाहर जा भी नहीं पा रहे थे एंड फाइनली बहुत सारे लोगों की उसमें क्या हो गई, डेथ हो गई। ठीक है, तो बच्चे ये करा किसने था? जनरल डायर ने करा था। किस दिन करा था बच्चे? बैसाखी वाले दिन करा था, जो कि कब है? थर्टींथ अप्रैल 1919। और बच्चे इसी मूवमेंट में या इसी जलियांवाला बाग मैसेकेयर को क्रिटिसाइज करते हुए रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपनी नाइटहुड छोड़ दी थी, त्याग दी थी। अब बच्चे नाइटहुड का क्या मतलब है? जैसे लोगों को नोबेल प्राइज मिलता है उनके एक्सेलेंस के लिए, वैसे एक नाइटहुड मिलता है अगर आपने कुछ अच्छा काम किया है पब्लिक सर्विस में या फिर आप लिखते अच्छा हो, तो उसके लिए सरकार जो है, बाहर ब्रिटेन वाली सरकार जो है वो क्या देती थी, नाइटहुड देती थी। पर रविंद्रनाथ टैगोर ने जलियांवाला बाग मैसेकेयर होने के बाद अपनी वो नाइटहुड त्याग दी। ठीक है, नाइटहुड क्या कर दी, त्याग दी। अब बच्चे रोलट एक्ट हो गया, रोलट सत्याग्रह हो गया, जलियांवाला बाग मैसेकेयर हो गया, पर लोगों में जो गुस्सा था वो अभी भी जारी था, लोगों में अभी भी बहुत सारा गुस्सा बाकी था। तो गांधी जी ने क्या डिसाइड किया? गांधी जी ने डिसाइड किया कि जलियांवाला बाग मैसेकेयर के बाद हम चुप नहीं रहेंगे, हम उसके अगेंस्ट फाइट करेंगे और हम उसे एंड में, एंड तक फाइट करते रहेंगे। पूजा बोल रही है व्हाट इज लखनऊ पैक्ट? बच्चे लखनऊ पैक्ट मैं पीछे बता चुकी हूँ। लखनऊ पैक्ट वो पैक्ट था जिसमें कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ आ गए थे, उन दोनों में सुलह हो गई थी। ठीक है, दोनों में सुलह हो गई थी इसीलिए। ठीक है, अब हम इसी पे कंटिन्यू करेंगे। गांधी जी को जब फील हुआ कि जलियांवाला बाग मैसेकेयर बहुत गलत हुआ है और मासेस जो है अभी उनमें एनर्जी है, अभी उनमें ताकत बाकी है, तो उनने डिसाइड किया अब हम क्या लॉन्च करेंगे, अब हम नॉन कॉर्पोरेशन लॉन्च करेंगे। पर बच्चे नॉन कॉर्पोरेशन के साथ साथ एक और ऐसा इशू उठ के आ गया कि उसमें मुस्लिम लीग का भी साथ मिल गया। वो कौन सा मूवमेंट था? वो था खिलाफत एजिटेशन। अब बच्चे खिलाफत का इशू क्या था, इसको सिंपल भाषा में समझेंगे, बहुत ज़्यादा टेक्निकल डिटेल में ना जाके। पहले एक ओटोमन एम्पायर हुआ करता था टर्की वाले रीजन में, ऐसा समझिए आप इस्लाम रिलीजन का एक एम्पायर हुआ करता था। ठीक है, इस्लाम रिलीजन का एम्पायर हुआ करता था, उसमें खलीफा एक पोस्ट थी। खलीफा किसे कहा जाता था बच्चे? तो एक हम कह सकते हैं सेक्रेड गुरु, या फिर किसी भी किंगडम को चलाने के लिए जो सुल्तान के ऊपर एक गुरु है या फिर एक रिलीजियस लीडर है, सेक्रेट गुरु भी नहीं समझे तो आप ऐसा समझिए रिलीजियस लीडर, उसे क्या कहा जाता था? खलीफा कहा जाता था। पर बच्चे हमें पता है वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ब्रिटिश और टर्की अलग-अलग थे, ठीक है, फाइट ऑपोजिट एंड पे कर रहे थे, और क्योंकि जीता कौन था? ब्रिटिश जीता था, तो उसने टर्की पे, टर्की में जो खलीफा वाली पोस्ट चल रही थी उसने क्या किया? अबॉलिश कर दिया, उसको हटा दिया। Britain removed post of खलीफा, ठीक है, और खलीफा कौन थे? रिलीजियस लीडर थे। और ये जितने भी जो भी इस्लाम धर्म को फॉलो करते हैं वो सब इस खलीफा में बिलीव करते थे। तो बच्चे जब ये खलीफा को हटाया ब्रिटेन ने, तो जो इंडियन मुस्लिम्स थे उन्हें काफ़ी बुरा लगा, उन्हें ये ब्रिटेन की हरकत बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। और इसी वक्त नॉन कॉर्पोरेशन वाला मूवमेंट भी क्यों स्टार्ट होने वाला था, क्योंकि जलियांवाला बाग मैसेकेयर के बाद गांधी जी ने डिसाइड कर दिया था कि अब मूवमेंट तो लॉन्च होगा ही होगा। तो बच्चे यहाँ पे खलीफा इशू चल रहा है और यहाँ पे जलियांवाला बाग मैसेकेयर हुआ है, दोनों के अलग-अलग इश्यूज हैं, पर दोनों ने सोचा क्यों ना हम यूनिफाई हो जाए और एक साथ ब्रिटिश के अगेंस्ट फाइट करें। इसीलिए इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं? Khilafat agitation and non cooperation movement. यानी यहाँ पे मुस्लिम लीग और कांग्रेस साथ-साथ आ गए, ठीक है। अब बच्चे नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट जो है, नाम से ही पता चल रहा है कि हम सरकार की किसी भी चीज में उसके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे। तो बच्चे इसका सबसे पहला प्रोविजन क्या था कि बहुत सारे स्टूडेंट्स और गवर्नमेंट कंट्रोल्ड स्कूल्स जो थे उनने क्या बोला, उसको छोड़ दिया, यानी ब्रिटेन का जो भी स्कूल था उसको छोड़ दिया गया, ठीक है। ब्रिटेन के जितने भी स्कूल थे और जो भी English controlled school government colleges थे उन सबको लोगों ने छोड़ दिया। छोड़ के बहुत सारे वो कहाँ पे आ गए, मास मूवमेंट लड़ने आ गए। अब बच्चे जो बहुत सारे लॉयर्स थे जैसे कि मोतीलाल नेहरू जी, सी आर दास जी, सी राजगोपालाचारी जी, असफ अली, इनने भी अपनी प्रैक्टिसेस गिव अप कर दी। यानी जो ये पहले केसेस लड़ा करते थे, लॉ जो ये फाइल, लॉ जो है ये, अ, फाइल करते थे या फिर केस जो है ये लड़ा करते थे, वो भी अब इनने करना बंद कर दिया। यानी अब इनने भी अपनी प्रैक्टिसेस गिव अप कर दी। क्यों? क्योंकि अब ये नॉन कॉर्पोरेट कर रहे हैं। सरकार का जो भी चीज़ ऐसी जो, जो, जो भी कॉपरेशन मांग रही है वो सब में वो कॉपरेट नहीं करेंगे, ठीक है। अब बच्चे बहुत सारे लोगों ने लेजिस्लेचर को भी बॉयकॉट कर दिया, यानी अवॉइड कर दिया। लोगों ने क्या किया, पब्लिकली इकट्ठा होके जितने भी फॉरेन क्लोथ है और फॉरेन चीजें हैं उनको जला दिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो मेड इन इंडिया को प्रमोट कराना चाहते थे। Yes, very good Prateek rockstar बोल रहे हैं, खिलाफत इशू में मोहम्मद अली और शौकत अली जो थे उनने इनिशिएट किया था। बच्चे वो हम आगे अभी कवर करने ही वाले हैं, ठीक है। पर अगर आपने क्योंकि इशू रेस किया है तो हम लिख लेते हैं इस चीज को भी कि खिलाफत मूवमेंट में लीडर्स कौन-कौन थे, मोहम्मद अली and Shaukat Ali. Next page में बच्चा हम लीडर्स देखने वाले थे जिनमें हम इनका नाम डिस्कस करने वाले थे, पर आप अभी ये देख लीजिए कि मोहम्मद अली और शौकत अली जो थे वो खिलाफत लीडर्स थे, ठीक है। कांग्रेस में हमारे गांधी जी थे ही, मोहम्मद अली, शौकत अली एंड गांधी जी साथ में आए, उनने खिलाफत नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट स्टार्ट किया। तो बच्चे नॉन कॉर्पोरेशन में एक और क्या फीचर था कि लोगों ने पब्लिकली आके जितना भी फॉरेन था उसको बर्न किया, उसको पब्लिकली क्रिटिसाइज किया और फॉरेन क्लोथ को क्या किया, बॉयकॉट करने का प्रण ले लिया, ठीक है। अब बच्चे non cooperation movement all India level पे तो चल ही रहा है, पर कुछ कुछ एरियाज में लोगों ने भी अलग अलग तरीके के इनिशिएटिव लिए और वो क्या क्या लिए। अब जैसे अगर हम बात करें बच्चे खेड़ा और गुजरात में, तो वहां पे लैंड रेवेन्यू के अगेंस्ट, लैंड रेवेन्यू बहुत ज्यादा हाई था, इसीलिए लोगों ने क्या लॉन्च किया, नॉन कॉर्पोरेशन किस चीज में, टैक्सेस पे करने में। यानी उनने बोल दिया कि अब हम किसी भी तरीके का टैक्स नहीं पे करेंगे क्योंकि आपका जो लैंड रेवेन्यू है ये बहुत ज़्यादा है, आपने जो लैंड पे टैक्स लगा रखा है वो बहुत ज़्यादा है, इसीलिए हम कॉपरेट नहीं करेंगे, गांधी बाबा आएंगे और हमें फ्रीडम दिला के जाएंगे। अब बच्चे आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में क्या हुआ, वहां पे लोगों ने क्या किया, बहुत लार्ज स्केल पे पिकेटिंग की। बच्चे पिकेटिंग का क्या मतलब है? पिकेटिंग का मतलब है जब आप कोई भी दुकान है या फिर बिल्डिंग है उसके बाहर जाके अगर आप लोगों को ये बोल रहे हो कि आप इधर एंटर मत हो, आप इनका सामान मत खरीदो, आप उनको एक तरीके से समझा रहे हो कि ये सामान जो आप ले रहे हो ये बिल्कुल गलत है, ये फॉरेन मटीरियल है, हमें मेड इन इंडिया को प्रमोट करना है बच्चे, इसलिए उसको क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे पिकेटिंग। तो आंध्र प्रदेश में बच्चे पिकेटिंग बहुत लार्ज स्केल लेवल पे हुई। एक और चीज आंध्र प्रदेश में जो प्रोमिनेंट थी बच्चे वो क्या था, फॉरेस्ट सत्याग्रह। अब बच्चे फॉरेस्ट सत्याग्रह का क्या मतलब है, आंध्र प्रदेश में लोगों ने फॉरेस्ट पे, ब्रिटिश जो थे उनने फॉरेस्ट पे बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रखा था। फॉरेस्ट पे टैक्स लगा रखा था मतलब है फॉरेस्ट के जितने भी रिसोर्सेज हैं, जितने भी क्रॉप्स आ रहे हैं, उन पे ब्रिटिश ने बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रखा था। फॉरेस्ट में जो लैंड है उस पे भी बहुत ज़्यादा टैक्स लगा रखा था। लोगों ने बोला अब हम ये टैक्स नहीं पे करेंगे, हम हमारा जो कैटल है उसको ग्रेज भी कराएंगे और हम आपको किसी भी तरीके का टैक्स नहीं पे करेंगे। तो बच्चे ऐसे सत्याग्रह को क्या बोलते हैं, फॉरेस्ट सत्याग्रह बोलते हैं। और ये कहाँ देखने को मिला था, आंध्र प्रदेश में देखने को मिला था, ठीक है। अब बच्चे सिंध और बंगाल में क्या हुआ, तो बच्चे सिंध और बंगाल में लोगों ने जो ये खिलाफत इशू है, जो खिलाफत इशू चल रहा था, उस पर अपनी वॉइस रेज की और कहा कि ये खिलाफत आपने जो रिमूव किया है खिलाफत की पोस्ट, ये बिल्कुल गलत है। ठीक है, बिल्कुल बच्चे बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चे। ये हमने जब गांधी जी वाला डिस्कस किया है, कृति श्रीवास्तव, जब हमने गांधी जी का डिस्कस किया है तब हमने तीन जो उनके सक्सेसफुल मूवमेंट है हमने वो डिस्कस किए हैं, चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद मिल स्ट्राइक। तो बच्चे वहां पे हमने ये चीज मेंशन करी है। ठीक है, बिल्कुल बच्चे हम थोड़ी देर में इसको वाइंड अप कर देंगे। प्रतीक रॉकस्टार कह रहे हैं my aim is to become IAS officer, crack UPSC, thanks ma'am. Definitely Prateek, आप इसी तरीके से पढ़ते रहो, you are doing really good and आप बिल्कुल आईएएस एग्जाम क्लियर कर दोगे। ठीक है, ठीक है। अब, अब बच्चे पंजाब में क्या हुआ, यहाँ पे हमने पीपल इनिशिएटिव की बात की, अब पंजाब में भी कुछ मूवमेंट हुआ होगा। पंजाब में बच्चे ये हुआ, पंजाब में गुरुद्वारा को कंट्रोल करने वाले कुछ बच्चे महंत होते थे। महंत कौन थे? गुरुद्वारा को कंट्रोल करने वाले, गुरुद्वारा को कंट्रोल करने वाले महंत हुआ करते थे। अब बच्चे ये जो महंत थे ये क्या हो गए थे? महंत हो गए थे करप्ट। महंत बिकेम करप्ट और ये किसके साथ मिल गए? ब्रिटिश के साथ मिल गए। किसके साथ मिल गए? And became loyal to British. तो बच्चे इनके अगेंस्ट जो फाइट करने वाले थे वो कौन थे? अकाली लीडर्स। कौन थे? Akali leaders fought against these mahants. समझे बच्चों? ये महंत लोग जो गुरुद्वारा कंट्रोल करते थे ये क्या हो गए थे? करप्ट हो गए थे, ब्रिटिश के साथ मिल गए थे। पर इनके अगेंस्ट फाइट करने के लिए कौन आए? अकाली लीडर्स आए और उनने क्या बोला? इन महंत को अपनी पोजीशन से हटा देना चाहिए। बच्चे ऐसे ही आसाम में क्या हुआ? आसाम में बच्चे जो टी लेबरर्स थे, टी प्लांटेशन लेबरर्स थे बच्चे, यानी टी गार्डन में काम करने वाले जो लेबरर्स थे, उन सब ने गांधी बाबा की जय, गांधी बाबा की जय का नारा देते हुए अपना जो मूवमेंट है नॉन कॉर्पोरेशन का वो इनिशिएट कर दिया। यानी अब उन्हें टी गार्डन्स में काम करने के लिए मना बोल दिया, और किसका नाम लेते हुए? गांधी जी का नाम लेते हुए। ठीक है, अब बच्चे लोग ये तो हमने पढ़ लिया पीपल्स इनिशिएटिव, ठीक है, यानी अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग मूवमेंट क्या-क्या चलाए। अब बच्चे द पीपल्स महात्मा, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है गांधी जी को द पीपल्स महात्मा कहा जाता था। क्यों? क्योंकि बच्चे गांधी जी जब इंडिया में आए उनने लोगों में एक नई उमंग जगाई, उनने एक राइज ऑफ होप दिखाया, ठीक है, एक होप की किरण दिखाई लोगों को कि अब हमें फ्रीडम मिल सकता है। लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान थे, लोग बहुत ज़्यादा गरीबी फेस कर रहे थे, लोग जो है एक तरीके से डेट में फंसे हुए थे क्योंकि लैंड रेवेन्यू इतना ज़्यादा था, लोगों के पास खरीदने के लिए।
यस बच्चे, आर्यन आर्यन वेदांत बोल रहे हैं, ma'am please repeat first point in Kheda Gujarat. बच्चे खेड़ा गुजरात में लैंड रेवेन्यू बहुत ज़्यादा था, इसीलिए लोगों ने डिसाइड कर लिया कि अब वो लैंड रेवेन्यू पे जो टैक्स लग रहा है या जो लैंड रेवेन्यू है वो पे नहीं करेंगे। आप समझ में आया? ठीक है। Is great man, Prateek Rockstar, yes yes he is great man, indeed a great man. But ये कैसे हमें ये भी सब्सटैंशिएट करना पड़ेगा, क्योंकि वो एक साल कंट्री बाय कंट्री घूमे, कंट्री बाय कंट्री मतलब कंट्री में पूरा ऑल ओवर इंडिया घूमे, तो उनने लोगों की प्रॉब्लम्स को समझा, उनने लोगों से कनेक्ट किया। गांधी जी को अगर आपने देखा होगा वो धोती पहना करते थे, ठीक है, तो इसलिए लोगों की, लोग उन्हें कैसे देखने लग गए, एज मसीहा, ठीक है, उन्हें कैसे देखने लग गए, मसीहा, मसीहा हम बोलते हैं ना, ठीक है। उनने क्या किया, लोगों के मन में होप जगाई टू फाइट अगेंस्ट ब्रिटिश, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक तरीके से जो भजन में या जहाँ पे कृष्ण जी को बताया जाता था वहां पे हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्हें बताया जा रहा है, तो इसी से हमें पता लगता है कि फ्रीडम फाइटर्स को कितना ग्रेट माना जाता था, ठीक है। अब बच्चे नेक्स्ट जो हमारी चीज है, नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट बहुत अच्छा चल रहा था, पर सडनली एक ऐसा इंसिडेंट हो गया कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को बंद करना पड़ गया। अब बच्चे वो क्या इंसिडेंट हुआ, वो इंसिडेंट हुआ चौरी चौरा इंसिडेंट। अब बच्चे चौरी चौरा इंसिडेंट में क्या हुआ, लोग जो है पीसफुली डेमोन्स्ट्रेट कर रहे थे, पर पुलिस ने आके सीधा उन पे क्या कर दिया, लाठियां मार दी, उनको मारना स्टार्ट कर दिया। अब बच्चे क्योंकि उनने लाठी मारना स्टार्ट कर दिया लोगों को, तो लोगों को आ गया गुस्सा। लोगों ने क्या किया, पुलिस ऑफिसर्स, 22 पुलिस ऑफिसर्स की जान ले ली, मार दिया उन्हें। लोगों ने क्यों मारा, क्योंकि ब्रिटिश ने सबसे पहले उन पे लाठी चार्ज किया। पर गांधी जी जो थे वो हमेशा से किसमें बिलीव करते थे, Gandhi ji was follower of non violence. हमेशा से वो नॉन वायलेंस प्रमोट करते थे, और कोई भी चीज अगर नॉन वायलेंट, अगर वायलेंट जारी है तो गांधी जी उसके बिल्कुल अगेंस्ट थे। अब चौरी चौरा में क्योंकि वायलेंस हो गया, लोगों ने पुलिस ऑफिसर्स की जान ले ली, इसीलिए गांधी जी ने क्या डिसाइड किया, गांधी जी ने डिसाइड किया कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को रोक दिया जाए। इसीलिए गांधी जी ने क्या डिसाइड किया बच्चा लोग, कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को रोक दिया जाए। अब बच्चे जब नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को रोक दिया तो दो चीजें देखने को मिली। दो चीजें क्या देखने को मिली बच्चे, एक तरफ तो लोगों ने क्या चलाया, कंस्ट्रक्टिव वर्क। अब बच्चे कंस्ट्रक्टिव वर्क का क्या मतलब है, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। लोगों में अवेयरनेस फैलाना, नेशनल एजुकेशन देना, खादी इंडस्ट्रीज को प्रमोट करना, ये तो एक तरफ चलता रहा। दूसरी तरफ क्या चलता रहा बच्चे, दूसरी तरफ सी आर दास, मोतीलाल नेहरू जैसे लीडर्स ने डिसाइड किया C R Das Motilal Nehru decided to take part in elections. उनने ये डिसाइड किया कि अब हम सरकारी इलेक्शंस में पार्ट लेंगे और हम सरकार का जो डे टू डे वर्क है उसमें हम उनको क्वेश्चन करते रहेंगे। तो बच्चे एक तरफ सी आर दास मोतीलाल नेहरू जी ने डिसाइड किया क्या कि हम इलेक्शंस में पार्ट लेंगे, हम अपनी पार्टी बनाएंगे और इलेक्शन में पार्ट लेंगे, और दूसरी तरफ बच्चे कंस्ट्रक्टिव वर्क चलता रहा। ये क्या हुआ नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के बाद। अब बच्चे नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के बाद दो तीन चीजें और हुई जो हमारे लिए काम की है। उसमें सबसे पहला पॉइंट है कि आरएसएस फॉर्मुलेट हुआ। कौन फॉर्म हुआ? राष्ट्रीय सेवा स्व-, स्वयं सेवक संघ, जो आरएसएस है वो फॉर्मुलेट हुआ। बच्चे ये कब फॉर्मुलेट हुआ? 1925 में। इसी के साथ साथ बच्चे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया भी 1925 में फॉर्मुलेट हुई। फिर बच्चे 1927 में क्या हुआ? ब्रिटिश ने डिसाइड किया एक कमीशन को भेजने के लिए, जिसका क्या नाम था? जिसका नाम था Simon commission. Very good, Motilal Nehru ji ने स्वराज पार्टी बनाई। Anshika you are saying correct, ठीक है, yes, C R Das Motilal Nehru ji ने एकदम सही बोल रहे हैं आप, स्वराज पार्टी बनाई, ठीक है। 1927 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या डिसाइड किया बच्चे कि एक कमीशन भेजा जाएगा इंडिया में आगे इंडिया का डिसाइड करने के लिए फ्यूचर। ऐसा उनने क्यों भेजा? क्योंकि डेफिनेटली यहाँ पे लोग जो है नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट चला था, यानी उन्हें पता लग गया था कि लोग चुप तो नहीं रहेंगे, तो उनने डिसाइड किया हम एक कमीशन भेजेंगे। उनने 1927 में एक कमीशन भेजा जिसका नाम था साइमन कमीशन। पर बच्चे उसमें दिक्कत क्या थी? उस कमीशन में कोई भी इंडियंस नहीं थे, देयर वर नो इंडियंस। तो बच्चे जो हमारे लीडर्स हैं उनको गुस्सा आया कि आप किसी भी मूवमेंट की शुरुआत ऐसे कैसे कर सकते हो, किसी भी कमीशन को आप ऐसे कैसे बना सकते हो जिसमें इंडियंस ही नहीं है, आप इंडिया का फ्यूचर डिसाइड कर रहे हो बिना इंडियंस के। तो इसीलिए लोगों ने क्या नारे दिए साइमन कमीशन के लिए? साइमन गो बैक, साइमन तुम वापस जाओ, इंडियंस नहीं है उसमें इसलिए हमें तुम्हारी जरूरत नहीं है, साइमन गो बैक, ठीक है। अब बच्चे कांग्रेस को ये चीज समझ में आ गई कि ब्रिटिश ऐसे नहीं मानने वाली, तो ब्रिटिश ने भी ठान लिया कि अब हम क्या करेंगे, अब हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस के अलावा किसी और चीज को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो बच्चे कांग्रेस ने क्या पास किया रेजोल्यूशन जवाहरलाल नेहरू जी की प्रेसिडेंटशिप में? पूर्ण स्वराज। क्या पास किया? पूर्ण स्वराज। बच्चे जिसका क्या मतलब है? कंप्लीट इंडिपेंडेंस, यानी अब हमें ब्रिटिश का नामो निशान भी नहीं चाहिए इंडिया में, अब हमें क्या चाहिए? सिर्फ और सिर्फ इंडियंस चाहिए और इंडियंस ही रूल करेंगे, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। बच्चे ये कब उनने लॉन्च किया? 1929 में लाहौर सेशन में, ठीक है। क-, इसमें प्रेसिडेंट कौन थे? जवाहरलाल नेहरू जी। बच्चे उसी के साथ साथ उनने इंडिपेंडेंस डे भी लॉन्च किया कि अब हम कंप्लीटली इंडिपेंडेंट होके दिखाएँगे, इसीलिए उनने इंडिपेंडेंस डे लॉन्च किया कब? 26 जनवरी 1930 को, ऑल ओवर इंडिया। तो बच्चे ये आपसे पूछ सकते हैं कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड कब हुई, तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड हुई है हमारी 1929 में। कहाँ पे? लाहौर सेशन में। इसके प्रेसिडेंट कौन थे? इसके प्रेसिडेंट थे जवाहरलाल नेहरू जी। ये सेशन कौन सा था बच्चे? तो ये सेशन था लाहौर सेशन। और इंडिपेंडेंस डे कब घोषित किया गया? 26 जनवरी 1930। अब बच्चे ये सब डेवलपमेंट्स तो चल ही रहे थे। नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट हमने देखा चौरी चौरा के बाद खत्म हो गया। बच्चे उसके बाद वापस एक और चीज देखने को मिली, वो मिली राइज ऑफ रेवोल्यूशनरी वायलेंस। क्या देखने को मिला? Rise of revolutionary violence. अब बच्चे राइज ऑफ रेवोल्यूशनरी वायलेंस से मतलब है रेवोल्यूशनरीज जो हैं वो वायलेंस को यूज करके इंडिपेंडेंस पाना चाह रहे थे। उसमें सबसे फेमस बच्चे जी ये कौन है, सब बताएँगे कमेंट बॉक्स में, कौन है ये? भगत सिंह। तो बच्चे ऐसे ही रेवोल्यूशनरीज ने मिलके एक एसोसिएशन बनाई थी जिसका नाम है हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। बच्चे ये बनी कब है? ये 1925 में बनी है, ठीक है। इसका नाम क्या है? H S R A. Sorry बच्चे ये 1928 में बनी है, माय बैड माय बैड, 1928 में बनी है, इसको करेक्ट कर देंगे। एच एस आर ए बनी है बच्चे, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन। ये किसका ग्रुप था? ये रेवोल्यूशनरीज का ग्रुप था। ये बना कब है? 1928 में। बच्चे इसका हेडक्वार्टर कहाँ था, यानी ये बना कहाँ था? तो फिरोज शाह कोटला करके एक प्लेस है विच इज इन दिल्ली, ये वहाँ पे फॉर्मुलेट हुआ था, ठीक है। एच एस आर ए बना कहाँ था? Very good Bhagat Singh, very good very good. हाँ जी बच्चे बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इनने नारा दिया था भगत सिंह ने, किसका? इनकलाब जिंदाबाद। किसका दिया था? इनकलाब जिंदाबाद। आपसे पूछ सकते हैं कि ये स्लोगन जो है ये किसने दिया था? तो बच्चे ये भगत सिंह जी ने दिया था, इनकलाब जिंदाबाद का नारा उठाया था। अब बच्चे इनकलाब जिंदाबाद नारा उठाया, इनने एच एस आर ए भी बनाया। उसके साथ एक और इनके जो रेवोल्यूशनरीज हैं उनने मिलके क्या किया था बच्चे? सबसे पहली चीज जो उनने की थी वो की थी असैसिनेशन ऑफ सॉन्डर्स। बच्चे असैसिनेशन का मतलब है मार देना। अब बच्चे सॉन्डर्स को क्यों मारा? ऐसे तो मारा नहीं होगा। इनके बच्चे गुरु थे लाला लाजपत राय। सॉन्डर्स ने लाला लाजपत राय को मारा तो उनसे रिवेंज लेने के लिए इन रेवोल्यूशनरीज ने सॉन्डर्स का क्या कर दिया? असैसिनेशन कर दिया। बच्चे दूसरी चीज जो फेमस है वो क्या है, इनने लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब भी फेंका था, थ्रू बॉम्ब एट लेजिस्लेटिव असेंबली। अब बच्चे ये बॉम्ब इनने किन के साथ मिलके फेंका था? तो बटुकेश्वर दत्त, बी के दत्त भी कहा जाता है, के साथ मिलके इनने लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंका था। बच्चे क्या वो बॉम्ब असली बॉम्ब था? तो जी नहीं, वो बॉम्ब एक नकली बॉम्ब था एंड वो सिर्फ एक, एक तरीके से हम कह सकते हैं इस चीज को पोर्ट्रे करने के लिए था या ब्रिटिश सरकार को ये दिखाने के लिए था कि हम जो है अभी हम जिंदा है और हम अभी तक हमारे फ्रीडम के लिए फाइट करते रहेंगे और आपको सुनना पड़ेगा, आपको हमारी मांगे सुननी पड़ेगी। सिर्फ बच्चे इसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए था, इसमें कोई उनने रियल बॉम्ब नहीं फेंका था, उनने सिर्फ एक ये चीज़ पोर्ट्रे करना चाह रहे थे वो कि आप जो हमारे साथ कर रहे हो वो गलत हो और आपको हमारी डिमांड सुननी पड़ेगी। तो बच्चे उनने इसी, इसी फेमस, अ, जो ये इंसिडेंट हुआ था इसमें उनने एक चीज़ बोली थी कि टू मेक डेफ हियर, यानी जो बहरे ब्रिटिश हैं हम उनको ये सुनाना चाहते हैं कि वो हमारे साथ कितना गलत कर रहे हैं, इसीलिए हमने ये बॉम्ब फेंका है और ये बॉम्ब भी असली बॉम्ब नहीं था। तो बच्चे ये कुछ भगत सिंह से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें याद रखने हैं। अब बच्चे कुछ क्वेश्चंस देख लेंगे जल्दी जल्दी, ठीक है। When was Gandhi ji return to India from South Africa? बच्चे गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया कब आए थे? तो वो 1915 में आए थे, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी। बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चे, साइमन कमीशन के प्रोटेस्ट में पूजा लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी लाठीचार्ज में, बट उन्हें मारा किसने था? सॉन्डर्स ने मारा था। ठीक है, ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, तो बच्चे गांधी जी कब रिटर्न हुए इंडिया से? 1915 में। Very good, option number B is the right answer. बच्चे इनकलाब जिंदाबाद, ये तो अभी देखा हमने, किसने दिया था ये स्लोगन? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने लगाया था? भगत सिंह ने। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ऑन टू द नेक्स्ट बच्चे। अब बच्चे हमने रेवोल्यूशनरीज भी देख लिए, हमने ये भी देख लिया कि कांग्रेस ने डिमांड करी पूर्ण स्वराज की, यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। पर बच्चे कंप्लीट इंडिपेंडेंस पाना क्या इतना आसान था? गांधी जी को पता था ये इतना आसान नहीं है, इसीलिए कंप्लीट इंडिपेंडेंस पाने के लिए एक मूवमेंट चलाना बहुत जरूरी था। तो गांधी जी ने इसीलिए कौन सा मूवमेंट लॉन्च किया? सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया। तो बच्चे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट क्यों लॉन्च किया? वाई?
इसीलिए क्योंकि गांधी जी को पता था पूर्ण स्वराज would never come on its own, it had to be fought. इसीलिए गांधी जी ने क्या डिक्लेयर किया कि वो क्या करेंगे, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करेंगे। और सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कैसे स्टार्ट करेंगे? सॉल्ट लॉ को ब्रेक करके। किसको? नमक के लॉ को ब्रेक करके। अब बच्चे गांधी जी ने नमक को ही क्यों चुना? आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि why did Gandhi ji chose salt? तो बच्चे सबसे पहला रीजन है स्टेट ने जो सॉल्ट बनाने का है, जो प्रोसेस है, जो सॉल्ट बनाने का तरीका है, या फिर एक कह सकते हैं हम पूरी तरीके से उसको मोनोपोलाइज कर रखा था। मोनोपोलाइज करने का मतलब बच्चे सॉल्ट बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश के पास था। कॉमन लोग आप सॉल्ट नहीं बना सकते थे, कॉमन लोग भी नहीं, एंड इंडियंस जो मैन्युफैक्चरर्स है वो भी सॉल्ट नहीं बना सकते थे, ब्रिटिश के पास अधिकार था। तो बच्चे गांधी जी ने बोला ये लॉ बिल्कुल गलत है। फिर बच्चे दूसरा चीज गांधी जी ने ये सोचा कि आप सॉल्ट पे भी टैक्स लगा रहे हैं, मतलब सॉल्ट एक इतनी बेसिक नेसेसिटी है, गरीब हो चाहे अमीर हो हर कोई खा रहा है उसे, इतनी बेसिक चीज पे भी आप टैक्स लगा रहे हैं, आप कितना गलत कर रहे हैं लोगों के साथ। तो बच्चे सेकेंड रीजन क्या था, Gandhi ji reason that it was sinful to tax salt since it is an essential item of food. आपको रोजमर्रा की लाइफ में सॉल्ट चाहिए, आप उस पर टैक्स नहीं लगा सकते। बच्चे थर्ड रीजन क्या था कि salt march related the general desire. बच्चे सॉल्ट मार्च जो है एक तरीके से related the general desire of freedom to specific grievance shared by everybody. कहने का मतलब ये है चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, सब जने सॉल्ट खा रहे हैं, यानी सॉल्ट एक यूनिफाइंग फैक्टर हो सकता है। सॉल्ट एक क्या हो सकता है बच्चे, salt satyagraha is part of civil disobedience movement, ठीक है। सॉल्ट सत्याग्रह सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का ही एक पार्ट है, दोनों चीजें अलग-अलग नहीं है। मिशन ग्रेगोरियन अंडरस्टूड, ठीक है, ठीक है। तो बच्चे सॉल्ट मार्च जो है इसने क्या दिखाया, जनरल डिजायर दिखाया लोगों का। एक तरीके से सॉल्ट अमीर भी खा रहा है गरीब भी खा रहा है, इसलिए ये एक यूनिफाइंग फैक्टर हो सकता है, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो उसके लिए, इसलिए गांधी जी ने सॉल्ट को चुना। अब बच्चे गांधी जी ने सॉल्ट को चुना तो उनने क्या किया, द मार्च टू दांडी। गांधी जी अपने फॉलोअर्स के साथ निकल पड़े, उनने 240 माइल्स तक चले साबरमती से डांडी तक। वहां पर जाके उनने क्या किया, नेचुरल सॉल्ट लिया, उसको गर्म पानी में डाला और सॉल्ट बना दिया, यानी अब सॉल्ट लॉ क्या हो गया, ब्रेक हो गया। अब बच्चे इस मूवमेंट में उनके साथ-साथ बहुत सारे लोग थे, जैसे कि पीजेंट्स, बहुत सारे ट्राइबल कम्युनिटी, बहुत सारी विमेन। विमेन में सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चे हमारे अंबाबाई और सरोजनी नायडू। बच्चे सरोजनी नायडू के एक फैक्ट है जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, जो हमें याद रखना है, कि ये फर्स्ट इंडियन विमेन प्रेसिडेंट है कांग्रेस की। तो बच्चे हमें इसको याद रखना है, इस फैक्ट को हमें नहीं भूलना है कि first Indian women president of Congress is Sarojini Naidu. ठीक है, अब बच्चे क्या हुआ, अब ये उनने मूवमेंट चलाया है तो मूवमेंट जो है उसको सप्रेस भी करा जाएगा। अब मूवमेंट का सप्रेशन कैसे हुआ? पुलिस ने लार्ज स्केल लेवल पे लाठी चार्ज किया, बहुत सारे लोगों को जेल ले गए, जेल्ड थाउजेंड्स ऑफ पीपल। ठीक है, लाठी चार्ज भी किया, बहुत सारे लोगों को जेल ले गए, पर बच्चे लोगों की स्पिरिट खत्म नहीं हुई। अब जब लोगों की स्पिरिट खत्म नहीं हुई, एंड में सरकार को घुटने टेकने पड़ गए। और रिजल्ट क्या हुआ? रिजल्ट बहुत फ्रूटफुल था। जैसे हम एग्जाम में मेहनत करते हैं तो उसके बाद रिजल्ट अच्छा होता है, वैसे ही दांडी मार्च के बाद रिजल्ट में क्या आया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। बच्चे क्या पास हुआ? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 पास हुआ। अब इस एक्ट की क्या खासियत थी बच्चा लोग? इस एक्ट की ये खासियत थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 ने प्रोविंसेस को क्या दे दी? प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है, ऑटोनॉमी का मतलब है फ्रीडम। बच्चे हम शुरू से डिमांड कर रहे थे हमें सोवरेनिटी चाहिए, हम डिसीजन हमारे खुद ले पाए। तो बच्चे ब्रिटिश ने क्या बोला, जो प्रोविंसेस है यानी जो स्टेट्स हैं उनको ये बोल दिया कि आपके पास पूरा अधिकार है, अब आपको पूरा पूरा आपका पूरा उनको क्या मिलना चाहिए, इंडिपेंडेंस मिलना चाहिए, पूरा का पूरा उनको फ्रीडम मिलना चाहिए। इसलिए सरकार ने क्या अनाउंस कर दिया, प्रोविंसेस के लेवल पे ऑटोनॉमी अनाउंस कर दी, सेंटर के लेवल पे नहीं, प्रोविंस के लेवल पे उनने क्या अनाउंस कर दी, उनने ऑटोनॉमी अनाउंस कर दी। अब बच्चे प्रोविंशियल ऑटोनॉमी आ गई कब, 1935 के एक्ट में। अब बच्चे इसी के साथ साथ एक और चीज क्या हुई, सेकेंड वर्ल्ड वॉर आ गया। क्या आ गया? सेकेंड वर्ल्ड वॉर आ गया। अब बच्चे ये कब आया? 1939 में आया। अब बच्चे सेकेंड वर्ल्ड वॉर तो आया ही, और प्रोविंशियल को ऑटोनॉमी मिल गई तो प्रोविंसेस के इलेक्शंस भी हो गए। अब दोनों चीजें हो रही है। बच्चे प्रोविंसेस में जब इलेक्शन हुए तो कांग्रेस जो थी वो मेजॉरिटी में जीती, यानी उसने 7 आउट ऑफ 11 प्रोविंस में कांग्रेस की क्या थी, मेजॉरिटी थी। तो बच्चे ये पॉइंट हमें याद रखना है। 1935 में प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी मिली। प्रोविंसेस को ऑटोनॉमी मिलने के बाद क्या हुआ? प्रोविंसेस में इलेक्शन हुए कब? 1937 में। इलेक्शंस में बच्चे सात जगह जो है कांग्रेस है वो एक तरीके से क्या आई? मेजॉरिटी में आई। Very good, very good Prateek Rockstar, very good, ठीक है। प्रोविंशियल का मतलब बच्चे स्टेट, ठीक है। जैसे आज बिहार है, बंगाल है, उड़ीसा है, वैसे ये क्या थी? ये सब प्रोविंसेस थी, राज्य थे, ठीक है। अब बच्चे सेकेंड वर्ल्ड वॉर आया। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर आया तो उसमें क्या हुआ? उसमें ये हुआ कि ब्रिटिश ने कांग्रेस का सपोर्ट मांगा। कांग्रेस को ब्रिटिश ने ये बोला कि आप हमारा पूरा सपोर्ट करो वॉर में, ठीक है। हिटलर जो था बच्चे, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हिटलर था, हिटलर के अगेंस्ट फाइट कौन कर रहे थे? ब्रिटिश फाइट कर रहे थे। तो बच्चे ब्रिटिश ने कांग्रेस को बोला कि आप हमारा पूरा सपोर्ट करो। पर बच्चे कांग्रेस ने क्या शर्त रखी? कांग्रेस ने ये शर्त रखी, Congress will cooperate, will cooperate with British only if given complete independence. उनने बोला अगर आप हमें आज़ादी दोगे पूरी तरीके से तभी हम आपको सपोर्ट करेंगे वॉर में, अगर आप हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस दोगे तभी हम आपको सपोर्ट करेंगे। पर बच्चे ब्रिटिश ने क्या बोला? ब्रिटिश ने ये प्रपोजल रिफ्यूज कर दिया। British refused this proposal. Congress का ये प्रपोजल ब्रिटिश ने एक्सेप्ट करने से बिल्कुल मना बोल दिया। अब बच्चे कांग्रेस का अगर प्रपोजल ब्रिटिश ने एक्सेप्ट नहीं किया तो कांग्रेस ने क्या किया? कांग्रेस ने सारी मिनिस्ट्रीज जो उनने अभी इधर इलेक्शन जीत के अपनी बनाई थी सरकार, उससे रिजाइन कर दिया, बोल दिया हमें आपके साथ कोऑपरेट करना ही नहीं है। तो 1939 में कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने क्या किया? एक तरीके से रिजाइन कर दिया। तो हम कह सकते हैं 1939 में कांग्रेस मिनिस्ट्रीज रिजाइंड। बच्चे क्यों रिजाइन किया? क्योंकि ब्रिटिश ने कंप्लीट इंडिपेंडेंस देने के लिए मना कर दिया, इसीलिए उनने बिल्कुल कोऑपरेट करने से मना कर दिया और अपनी जब जहां पे भी उनने बनाई थी उनको, ठीक है। Ma'am, man do not allowed women but he requested to Gandhi, yes और नो? तारा जोशी ये बिल्कुल सही बात है, इनिशियली विमेन के सपोर्ट में नहीं थे, पर सरोजनी नायडू ने गांधी जी को जब एक तरीके से समझाया और गांधी जी से रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज आप विमेन को ऐड होने दीजिए, विमेन को जुड़ने दीजिए मूवमेंट में, तो गांधी जी ने हाँ बोल दिया, गांधी जी ने इनकार नहीं किया, ठीक है। अब बच्चे 1939 में क्या हुआ? कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने क्या कर दिया बच्चा लोग? रिजाइन कर दिया। क्यों रिजाइन कर दिया? हमने देख लिया रीजन।
ब्रिटिश ने कंप्लीट इंडिपेंडेंस देने से मना कर दिया, तो उनने बोल दिया हमें भी आपकी इलेक्शन वाली जो मिनिस्ट्रीज मिली है हमें भी वो नहीं चाहिए। अब बच्चे कांग्रेस ने फिर क्या डिसाइड किया, गांधी जी ने इन सब चीज़ों से परेशान होकर फाइनली डिसाइड कर दिया कि अब तो एक ऐसा मूवमेंट चलाना पड़ेगा कि अब या तो या तो इस पार या तो उस पार। तो बच्चे गांधी जी ने 1942 में डू और डाई का नारा देकर क्या लॉन्च कर दिया, क्विट इंडिया मूवमेंट। अब बच्चे इस क्विट इंडिया मूवमेंट के फीचर क्या थे कुछ हम देख लेंगे। बच्चे सबसे पहला जो फीचर था वो था डू और डाई का नारा दे दिया गांधी जी ने। सेकेंड इंपॉर्टेंट फीचर ये था बच्चे कि जितने भी मेजर लीडर्स थे उनको जेल में डाल दिया गया था। मेजर लीडर्स जैसे कि गांधी जी, जवाहरलाल नेहरू जी, इन सबको जेल कर दिया गया था। तीसरी चीज जो काम किया बच्चे वो क्या था, इन लीडर्स को जेल होने के बाद भी पब्लिक स्टॉप नहीं हुई। Public did not stop even after arrest of leaders. Leaders के अरेस्ट होने के बाद भी बच्चे जो कांग्रेस है उसने बोल दिया, कांग्रेस के लीडर्स अरेस्ट हो गए उसके बाद भी पब्लिक ने बोल दिया कि अब हम नहीं रुकेंगे, अब हमें रुकना बिल्कुल मुश्किल है। Very good Aditya, quit India, yes, quit India movement, very good, ठीक है। Public did not stop even after leaders were arrested. बहुत जगह पे बच्चे पब्लिक ने क्या स्टैब्लिश करी, गवर्नमेंट ऑफ देयर ओन, अपनी खुद की भी सरकार बनाने की कोशिश करी बहुत सारी जगहों पे। तो बच्चे जब भी क्विट इंडिया का आपसे क्वेश्चन आए आपको ये चार पांच फीचर है वो आपको लिखने ही है। बच्चे उनने बिल्कुल सही बात बोल रहे हो, कांग्रेस ने इलेक्शन मिशन ग्रेगोरियन उनने इलेक्शन जीता था, उनने इसीलिए रिजाइन कर दिया क्योंकि अब वो ब्रिटिश से किसी भी लेवल पे कोऑपरेट नहीं करना चाह रहे थे, इसीलिए उनने रिजाइन कर दिया था, ठीक है। कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड नहीं एक्सेप्ट होने की वजह से उनने बोल दिया कि बस अब हो गया, अब हम भी मूवमेंट में ही लगेंगे, ठीक है। तो आपको ये चार पॉइंट याद रखने हैं। अब बच्चे सप्रेशन, अगेन हर मूवमेंट में ब्रिटिश सप्रेस करने तो पहुंच ही जाती है। क्या हुआ, बाय द एंड ऑफ बच्चे 1943 नब्बे हजार लोगों की डेथ हो गई और अराउंड हजार लोग बच्चे पुलिस फायरिंग में मर गए, यानी इतने ज़्यादा लोगों की डेथ इतने लार्ज स्केल पे हुई। अब ये पता चलता है कि इस मूवमेंट की इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा थी। लोग अब गिव अप करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे, लोगों ने अपनी लाइफ दे, आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसे डेड बॉडीज पड़ी है। लोगों ने अब डिसाइड कर लिया कि अब कुछ भी हो जाए गिव अप तो हम नहीं करेंगे, अब डू और डाई का मामला है, अब या तो इंडिपेंडेंस या फिर डेथ, हम कहीं उससे पहले या उसके आगे नहीं रुकेंगे, अब हमें इंडिपेंडेंस चाहिए ही चाहिए।
तो बच्चे सप्रेशन हुआ, सप्रेशन होने के बाद बच्चे क्या हुआ, सप्रेशन तो हुआ पर लोग रुके नहीं, ये मूवमेंट है बिट्स एंड पीसेस में चलता रहा। अब बच्चे ये मूवमेंट क्विट इंडिया तो हमने देख लिया। अब जो एक और इंपॉर्टेंट थीम है हमारे लिए जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं वो क्या है बच्चे, सुभाष चंद्र बोस जी और INA. INA is Indian National Army. अब बच्चे ये क्यों पढ़ रहे हैं, यहाँ से आपके क्वेश्चंस पुट अप हो सकते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस में भी पूछ सकते हैं, लॉन्ग में भी पूछ सकते हैं, रोल ऑफ सुभाष चंद्र बोस जी। तो बच्चे सुभाष चंद्र बोस जी इन जनवरी 1941 ही secretly left his Calcutta home, कहाँ चले गए, Singapore via Germany and raised Azad Hind Fauj. बच्चे इनने सिंगापुर में जाके एक आर्मी रेस की लोगों की, जिसका क्या नाम था, आजाद हिंद फौज या फिर नैश-, इंडियन नेशनल आर्मी। इसका मेन मोटिव क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था, to free India from British control. India को ब्रिटिश कंट्रोल से फ्री करने के लिए उनने क्या लॉन्च कर दिया बच्चे, इंडियन नेशनल आर्मी को लॉन्च कर दिया, इनॉग्रेट कर दिया। ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे पूजा, यस, इसीलिए हमारे लिए ये डिस्कस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब बच्चे 1944 में क्या हुआ, आईएनए ने इंडिया में एंटर होके ब्रिटिश को खत्म करने की या टॉपल करने की कोशिश की। कहाँ से एंटर होने के लिए, इम्फाल और कोहिमा। बच्चे इम्फाल और कोहिमा कहाँ है, तो ये आज की डेट में मणिपुर और नागालैंड में। तो बच्चे जो आज, आजाद हिंद फौज थी, इनने ये डिसाइड किया कि हम इम्फाल और कोहिमा से एंटर होते हुए इंडिया जाएँगे और ब्रिटिश को पूरी तरीके से हरा देंगे। ठीक है, पर बच्चे क्या हुआ, अफसोस ये कैंपेन जो है ये फेल हो गया। ब्रिटिश को इनके प्लान के बारे में पहले से ही पता लग गया और ब्रिटिश ने मूवमेंट स्टार्ट होने से पहले ही सप्रेस कर दिया। पर इसका मतलब ये नहीं है बच्चे कि इनका कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था। सुभाष चंद्र बोस जी ने आईएनए बनाई, उसने इतना अच्छा मोटिव किया, उसने काफी लोगों में अवेयरनेस फैलाई, वो भी याद रखने के योग्य है। ठीक है, अब बच्चे क्या हुआ, अब आईएनए जो है वो मूवमेंट तो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, तो जो उसके लोग थे ब्रिटिश ने उसको उठ, उनको उठा के जेल में डाल दिया गया। अब बच्चे जब जेल में डाला उनको, जब उनके ट्रायल्स हुए, ट्रायल्स मतलब जब उनकी सुनवाई हुई, जब बच्चे ऑल इंडिया लेवल पे लोगों ने इतना ज़्यादा कोऑपरेट किया आईएनए लोगों के साथ, एज इन कोऑपरेट किया उनके ट्रायल्स में कि जो उनके ट्रायल्स है वो कैसे हो, फेयर हो, उनकी जो सुनवाई हो वो फेयर हो और उनको बाइज्जत बरी कर दिया जाए, उनको रिलीज कर दिया जाए, इसके लिए पब्लिक इकट्ठी हुई और उसने क्या किया, मास लेवल पे प्रोटेस्ट किया। इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं बच्चे, आईएनए ट्रायल्स बोलते हैं। आईएनए ट्रायल्स का क्या मतलब है, जब लोग इकट्ठे हुए, पीपल इकट्ठे हुए, उनने प्रोटेस्ट किया किस लिए, कि जो आईएनए लीडर्स है जिनको जेल कर दिया गया है उनकी सुनवाई कैसी हो, फेयर हो, इसीलिए। ठीक है, तो बच्चे ये पॉइंट्स है कुछ आईएनए और सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड, वो हमें याद रखने हैं। अब बच्चे हम कहाँ जा रहे हैं, हम एंड फेज ऑफ हमारे जो फ्रीडम स्ट्रगल है उस पे जा रहे हैं, ठीक है, ओके ओके। अब हम बच्चे जो लास्ट फ्रीडम स्ट्रगल का मूवमेंट है हम उसके फेज पे जा रहे हैं, यानी लास्ट चरण में जा रहे हैं हम, जो कि क्या है, टुवर्ड्स इंडिपेंडेंस एंड पार्टीशन। अब बच्चे पार्टीशन की जब हम बात कर रहे हैं तो पार्टीशन की डिमांड आई क्यों, पार्टीशन की डिमांड मुस्लिम लीग ने करी क्यों, ये जानना बहुत जरूरी है बच्चे। इसीलिए बहुत जरूरी है, क्यों? क्योंकि पार्टीशन हुआ है तो ऐसा तो है नहीं एक या दो साल में हो गया होगा। मुस्लिम लीग ने over the period of years कुछ ना कुछ डिमांड करी होगी, वो शायद एक्सेप्ट नहीं हुई होगी, तभी फाइनली उनने पार्टीशन की डिमांड रखी। पार्टीशन मतलब इंडिया से अलग होने की डिमांड रखी, पाकिस्तान बनाने की डिमांड रखी, ठीक है। तो बच्चे क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकते हैं कि what did Muslim League resolution of 1940 ask for, यानी मुस्लिम लीग ने जो 1940 का रेजोल्यूशन था वो क्या मांग रहा था। तो बच्चे 1940 का जो रेजोल्यूशन था वो ये मांग रहा था इंडिपेंडेंट स्टेट्स होने चाहिए। कौन से इंडिपेंडेंट स्टेट्स होने चाहिए? जहां जहां भी मुस्लिम्स हैं उनको अलग कर देना चाहिए, उनको इंडिपेंडेंट कर देना चाहिए। इंडिया से अलग होने की बात नहीं हो रही, यहाँ पे ये बात हो रही है कि उनको अपने डिसीजन मेकिंग खुद लेने की, ठीक है। Very okay, thank you mister fast track, अभी कंटिन्यू करते रहना है, पढ़ते रहना है, ठीक है। हाँ, तो 1940 में मुस्लिम लीग ने क्या मूव किया, एक रेजोल्यूशन मूव किया जिसमें उनने क्या डिमांड किया, इंडिपेंडेंट स्टेट का डिमांड किया। किसके लिए? For Muslims in the northern and the northern and the eastern parts of country. जहां जहां भी मुस्लिम्स है उनको इंडिपेंडेंट स्टेट बनाने का एक मौका मिलना चाहिए। ये रेजोल्यूशन ये, ये बात करता है। अब बच्चे ये रेजोल्यूशन तो ये बात करता है, दूसरा क्वेश्चन ये उठता है कि why did League ask for an autonomous arrangement for Muslims of subcontinent. यहाँ पे मतलब ये है बच्चे कि उनने मुस्लिम्स के लिए अलग से अरेंजमेंट की डिमांड क्यों की, मतलब मुस्लिम्स के लिए अलग स्टेट बनाने की डिमांड क्यों करी, ऐसा क्या हुआ कि उनने बोला कि मुस्लिम्स को अलग कर देना चाहिए। तो बच्चे सबसे पहला रीजन ये है कि 1930 से ही हिंदूज और मुस्लिम्स जो है उनकी डिमांड अलग-अलग होने की वजह से उन दोनों के बीच में क्या चल रहा था, एक तरीके का हम कह सकते हैं सबलाइम एक तरीके का टसल था, एक कि उन्हें ये लगने लग गया कि मुस्लिम्स जो है वो अलग है और हिंदूज जो है वो अलग है। अब बच्चे इसके पीछे वैरायटी ऑफ रीजन है, पार्टीशन को लेके लड़ाई हो या फिर ब्रिटिश का डिवाइड एंड रूल करना हो, तो बच्चे इसकी वजह से हिंदूज को लगने लग गया कि हमारा देश अलग है, मुस्लिम को लगने लग गया हमारा देश अलग है। तो सबसे पहला तो रीजन ये है कि वो सेपरेट स्टेट की डिमांड क्यों कर रहे थे। बच्चे दूसरा रीजन क्या है, जब हमने पढ़ा था 1937 में इलेक्शन हुआ था, तो बच्चे 1937 में जब इलेक्शन हुआ था, जब उसमें मुस्लिम्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे नंबर में जीत नहीं पाए थे। मुस्लिम्स जो है वो अच्छे नंबर में नहीं जीत पाए थे और कांग्रेस जो है वो बहुत अच्छे से जीत पाई थी। तो मुस्लिम लीग को ये डिसाइड ये आ गया कि अगर हम इसी तरीके से चलता रहा तो हम हमेशा माइनॉरिटी बन के रह जाएँगे, हम हमेशा सेकेंड हैंड बन के रह जाएँगे। तो बच्चे इसीलिए the provincial elections of 1937 seem to have convinced the League that Muslims were a minority and that they would always have to play a second fiddle in any democratic structure. Second fiddle का मतलब है बच्चे सेकेंड हैंड की तरह एक्ट करना पड़ेगा, उनकी से डिसीजन मेकिंग में इससे ज्यादा नहीं होगी। Okay, Abdul Hamid is saying very good, okay okay ठीक है। तो बच्चे इसीलिए प्रोविंशियल इलेक्शंस ऑफ 1937 में उनकी इतनी अच्छी जीत होने के बाद उन, नहीं होने की वजह से उन्हें ये फील होने लग गया कि अब हम जो है हम एक माइनॉरिटी बन के ही रह जाएँगे। इसीलिए उनने क्या सोचा कि इंडिपेंडेंट स्टेट की हमें डिमांड करनी चाहिए। फिर बच्चे एक और मेजर रीजन है वो ये है, 1937 में उनने कांग्रेस के साथ कोएलिशन बनाने की कोशिश की थी। कोएलिशन का मतलब ये है, उनने कांग्रेस से डिमांड किया था कि जो यूनाइटेड प्रोविंस वाला एरिया है, यानी आज का जो उत्तर प्रदेश वाला एरिया है, क्यों ना वहां पे हम मिलकर सरकार बनाएं। पर बच्चे जो कांग्रेस है उसने इस बात से मना बोल दिया कि हम आपके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग को इस बात पर भी गुस्सा आया। तो बच्चे ये स्टेटमेंट यही कह रहा है, the Congress rejection of the League's desire to form a joint Congress League government in United Province also annoyed the League. तो इसकी वजह से अब लीग को ये पक्का हो गया कि हमें अलग स्टेट की डिमांड करनी ही करनी पड़ेगी, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो बच्चे ये तीन पॉइंट से आपको याद रखने हैं। अब बच्चे इंडिपेंडेंस का लास्ट फेज है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया तो अब ब्रिटिश को ये रियलाइज हो गया कि इंडियंस तो अब नहीं रुकेंगे, अब इनको फ्रीडम दिलाना ही पड़ेगा, इंडियंस अब फ्रीडम के अलावा किसी और चीज में नहीं मानेंगे। तो बच्चे अब वो क्या बोलेंगे, British opened negotiation between the Congress and the Leagues and themselves for the independence of India. मतलब अब बोला कि हम इंडिपेंडेंस देने के लिए आपको तैयार हैं, आप एक टेबल पे आओ और आप डिसाइड करो कि आपको इंडिपेंडेंस किस तरीके से चाहिए। पर बच्चे होगा क्या, ये टॉक जो है दोनों के बीच में सक्सेसफुल नहीं हो पाएगी। द टॉक्स फेल्ड, क्यों? क्योंकि कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में फाइट चल रही थी। अब बच्चे ये टॉक तो फेल हो गई, पर अब आते ही आते क्या हो गया, वापस इलेक्शन का समय आ गया।
कांग्रेस ने लीग को कोऑपरेट करने के लिए क्यों मना किया मिशन ग्रेगोरियन? बच्चे इसने इसीलिए मना किया क्योंकि कांग्रेस जो है उस वक्त मेजॉरिटी में थी। कांग्रेस जो है मेजॉरिटी में थी तो वो माइनॉरिटी पार्टी की नहीं सुनना चाह रही थी, वो खुद की सरकार बनाना चाह रही थी, वो ऑलरेडी 7 आउट ऑफ 11 प्रोविंसेस में जीत चुकी थी। This was a major reason, ठीक है, रीजन। अब बच्चे क्या हुआ इसी के साथ देखते ही देखते 1946 के इलेक्शंस आ गए। अब 1946 के इलेक्शंस आ गए, उसमें क्या हुआ, मुस्लिम्स जो है, जहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन बहुत सारी थी यानी मेजॉरिटी में थी, वहाँ पे मुस्लिम लीग बहुत अच्छे नंबर में जीत गई। तो अब मुस्लिम लीग क्योंकि बहुत अच्छे नंबर में जीत गई तो उसको ये विश्वास हो गया कि अब हमें इंडिपेंडेंस चाहिए ही चाहिए, अब हमें अलग होना ही होना है, क्योंकि जब जब मुस्लिम मेजॉरिटी में रहेगी मुस्लिम लीग का हमेशा भला होगा, मुस्लिम लीग हमेशा पॉलिटिकली आगे रहेगी। तो बच्चे इसीलिए Congress did well in general constituency but the League success in seats reserved for Muslim was spectacular. यानी जहां जहां भी मुस्लिम मेजॉरिटी में थे और जहां जहां भी मुस्लिम के पास रिजर्वेशन था वहां पे उनकी जीत बहुत अच्छी हुई। तो मुस्लिम लीग को अब ये विश्वास हो गया, Muslim League was firm on its demand for Pakistan. अब उसे ये विश्वास हो गया कि अब पाकिस्तान तो बनना ही बनना चाहिए। फिर बच्चे क्या हुआ, ब्रिटिश ने वापस कोशिश की कि भाई तुम तो डिसाइड नहीं कर पा रहे हो तो हम एक काम करते हैं, एक कैबिनेट मिशन भेज देते हैं। कैबिनेट मिशन क्या था बच्चे, 1946 में आया था, 3 लोग आए थे कैबिनेट मिशन में। तो बच्चे कैबिनेट मिशन सेंट हुआ इंडिया में, जिसने, जिसको आगे फ्यूचर डिसाइड करना था कि आगे अब क्या होगा इंडिया और पाकिस्तान का, क्या पार्टीशन होना चाहिए क्या पार्टीशन नहीं होना चाहिए, डिसाइड करने के लिए भेजा। पर बच्चे कैबिनेट मिशन भी फेलियर हो गया। क्यों? कैबिनेट मिशन में कोई भी बात अच्छे से टेबल पे कंप्लीट ही नहीं हो पाई, क्योंकि मुस्लिम लीग की अलग डिमांड थी, कांग्रेस की अलग डिमांड थी, दोनों ही नेगोशिएट करने को तैयार नहीं थे। तो कैबिनेट मिशन क्या था बच्चे, फेलियर था। तो after the failure of cabinet mission, the Muslim League decided on mass agitation for winning its Pakistan demand. It announced on 16th August 1946 as Direct Action Day. बच्चे अब कैबिनेट मिशन फेल हो गया और मुस्लिम लीग ने डिसाइड कर लिया डायरेक्ट एक्शन डे का मतलब है इस दिन अब पार्टीशन होके ही होके रहेगा। उनने बच्चे 16 अगस्त 1946 में डिसाइड कर दिया क्या, डायरेक्ट एक्शन डे, कि अब पार्टीशन उसके अलावा कुछ भी नहीं। ठीक है, hi ma'am take my name Shweta. ठीक है श्वेता, डायरेक्ट एक्शन डे क्या है? डायरेक्ट एक्शन डे वो है जब, जब मुस्लिम ने डिसाइड कर लिया कि अब पार्टीशन ही चाहिए और कुछ नहीं। क्वेश्चन कहाँ से आ सकता है, ये पूछ सकते हैं कि ये कब अनाउंस हुआ, तो ये अनाउंस हुआ है 16 अगस्त 1946, 16 अगस्त 1946, याद रखना है इसे। अब बच्चे क्या होना था, पार्टीशन।
क्योंकि अब डिसाइड कर दिया तो पार्टीशन होना ही था। बच्चे पार्टीशन तो हो गया और इंडिया को इंडिपेंडेंस भी मिल गया, पर उसके साथ में चीज आई, वो क्या आई? बहुत सारा ब्लड शेड, बहुत सारा ब्लड शेड, बहुत सारे लोगों की डेथ हुई, बहुत सारी जगह पे बच्चे दंगे फसाद हुए, बहुत सारे लोगों को अपने फैमिली मेंबर्स से दूर होना पड़ गया। तो बच्चे इंडिपेंडेंस तो हो गया, इंडिपेंडेंस तो मिल गया, पर उसके साथ साथ एक ड्रेडेड पार्टीशन भी हुआ, जिसकी वजह से हमने हमारे जो ब्रदर एंड सिस्टर्स थे उनको खो दिया एंड हमारे ब्रदर एंड सिस्टर्स से हम अलग हो गए। तो बच्चे इसीलिए पार्टीशन जो है वो एक क्या है, एक तरीके से धब्बा है हमारी इंडियन हिस्ट्री में। अब बच्चे कुछ क्वेश्चंस हैं उसको देखेंगे। क्वेश्चन पहला क्या बोल रहा है कि who was the first Indian women to become president of Indian National Congress? जल्दी जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ कौन है फर्स्ट इंडियन वुमेन आईएनसी की जो प्रेसिडेंट बनी है? वेरी गुड, प्रतीक रॉकस्टार बोले very good, very good, Sarojini Naidu. So correct answer क्या है? Option number A, Sarojini Naidu was the first Indian women president of India. Very good, very good everyone, very good. Aryan Thakur very good, very good. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे क्या है? Quit India movement was started in year. बच्चे क्विट इंडिया मूवमेंट कब स्टार्ट हुआ था? जल्दी जल्दी बताएँगे। क्विट इंडिया मूवमेंट कब स्टार्ट हुआ था? Chitra, okay okay, Chitra Sharma very good, okay ठीक है। कब स्टार्ट हुआ था क्विट इंडिया मूवमेंट? कब स्टार्ट हुआ था बच्चे? क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में स्टार्ट हुआ था, 1940 में नहीं। बहुत सारे लोग 1940 बोल रहे हैं, 1942, very good, 1942, option number C. So quit India movement was initiated in year 1942। तो बच्चे आई होप आप सबको आज की ये क्लास समझ आई हो। आपको कोई भी डाउट हो आप लिखते रहिए, मैं कहीं किसी ना किसी मीडियम से आपका डाउट जो है वो क्लियर करने की कोशिश करूंगी। आगे धीरे-धीरे करके हम ऐसे ही SST के सारे कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने की कोशिश करेंगे। And I hope you enjoyed this session. Thank you so much.